Everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में जो आपका सब्जेक्ट आरंभिक स्तर पर भाषा एवं गणित के पठन लेखन क्षमता का विकास, इसके पवन सीरीज के लघुत्तरीय प्रश्नों की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे, जो आज आप लोगों का एक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जो आपका राजन सीरीज हो जाता है उसको कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद आपके जो 2016 से 2022 तक के पेपर हैं उनको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना किया कीजिए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा कीजिए। और कहीं पर कोई डाउट है, कुछ क्लियर करना है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर देंगे। तो चलते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपका हो जाता है प्रश्नवाचक चिन्ह को स्पष्ट कीजिए। तो प्रश्नवाचक चिन्ह, देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह इस तरह का होता है। ये कब लगाया जाता है? जब आप किसी से कोई क्वेश्चन कर रहे हो, जैसे क्या आप स्कूल गए थे, या क्या आपने भोजन कर लिया, कि क्या ये संभव है, मतलब किसी चीज में क्या लगना, क्यों, कब, कैसे, यानी डब्ल्यू एच फैमिली। इंग्लिश की अगर बात कर ले तो डब्ल्यू एच फैमिली का यूज होता है और वहां पर क्या होता है, वो प्रश्नवाचक वाक्य हो जाते हैं। हिंदी में देखिए, हम लोग हिंदी पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग अपने पॉइंट पे आते हैं प्रश्नवाचक। तो प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग मुख्य रूप से निम्नलिखित स्थानों पर किया जाता है, यथा प्रश्नवाचक वाक्य के अंत में तुम्हारा पता क्या है। अब यहाँ पे क्या आया, यानी कि प्रश्न कर रहे हैं। व्यंग्यात्मक भाव प्रकट करने के लिए वाक्य के अंत में कोष्टक में आजकल नेता भ्रष्टाचार मिटाने का सं, संकल्प लेकर ही चुनाव लड़ते हैं, यहाँ पे हो गया। संदेह या निश्चित प्रकट करने के लिए संदेह स्थल पर कोष्टक में नेता और सत्यनिष्ठ, ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन मार्क हो गया। तो इस तरह से आप यूज करेंगे, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं अर्धविराम का स्वरूप स्पष्ट कीजिए। अर्धविराम का मतलब क्या होता है? अर्धविराम का जो चिन्ह होता है वो आपका एक बिंदु और इस तरह से। अर्धविराम कब लगता है? जैसे जब आपको पूर्ण विराम, यानी पूर्ण विराम का मतलब होता है पूरा चिन्ह एक, जैसे आपने कंप्लीट किया और आपने उसके बाद ये चिन्ह का यूज कर लिया। लेकिन जब इसमें आधा, यानी आप इस तरह से कह सकते हैं कि पूर्ण विराम से आधा जब समय लगता है तब हमें हम अर्ध विराम लगाते हैं। तो यही चीज हो जाती है वाक्य में पूर्ण विराम से कम देर ठहरने के लिए और अर्ध विराम का प्रयोग होता है। इसका प्रयोग कुछ सीमित स्थितियों में होता है, जैसे किसी नियम के बाद में आने वाले उदाहरणवाचक जैसे शब्द के पूर्व नाम को संज्ञा कहते हैं, यथा। अब यथा से पहले देखिए है के बाद और यथा से पहले आपने क्या लगाया, आपने अर्धविराम का यूज किया, ठीक है। विवेक, हिमालय, दिल्ली आदि। अब जहां पे विवेक है उसके बाद में आपने क्या लगाया, अल्प विराम। हिमालय के बाद में आपने अल्प विराम लगाया, यानी अर्ध विराम से भी आधा अल्प विराम, या आप ऐसे कह लें अल्प विराम से बड़ा अर्ध विराम होता है और अर्ध विराम से बड़ा कौन होता है तो पूर्ण विराम होता है। आप किसी भी तरीके से इसको परिभाषित कर सकते हैं, बस चीज़ें समझने की होती हैं, बाकी आंसर वही होना चाहिए, है ना। आप ये कह लें कि पूर्ण विराम से आधा या अल्प विराम से बड़ा अर्ध विराम होता है, ठीक है ना। कोष्टक में चिन्हों का वर्णन कीजिए। अब देख ले यहाँ पे ये भी एक और पढ़ लें, उसके बाद में चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। समानाधिकार वाक्यों के बीच में यथा भारत में राजनीतिक स्वतंत्रता का उद्घोष लोकमान्य तिलक ने किया, फिर आपका अर्धविराम। उन्होंने ही देश को स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है का नारा दिया। अब क्वेश्चन है कोष्टक के चिन्हों का वर्णन कीजिए। कोष्टक अब आपका क्या होता है, ये देखिए एक आपका बड़ा ब्रैकेट हो जाता है ना, कोष्टक होता है जो आपने मैथ में पढ़ा है। आपका ये कर्ली ब्रैकेट यानी मंझला ब्रैकेट होता है, एक छोटा ब्रैकेट होता है। तो इस तरह से कोष्टक होते हैं, तो इनका यूज देख लेते हैं। कोष्टक के भीतर मुख्यतः उस सामग्री को रखते हैं जो मुख्य वाक्य के अंग होते हुए भी पृथक की जा सकती है। संज्ञा के मुख्य तीन भेदों व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक का विवेचन ही हम यहाँ करेंगे। अब आपने क्या किया, संज्ञा के तीन मुख्य भेद, मुख्य भेदों को आपने बता दिया। अब मुख्य भेद बताएं या व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, आपने इसको अलग-अलग कर दिया। वही चीज़ की पहले आपने एक में कोई चीज़ बता दी, फिर उसको अलग-अलग कर दिया, तो दो चीज़ों को आप एक साथ तो नहीं लिख सकते हैं। इसका मतलब आप क्या करेंगे, आप कोष्टक का यूज़ करेंगे, तो यही हो जाता है, ठीक है। क्रमवाचक अंकों या अक्षरों के साथ, जैसे का, खा, गा या एक दो तीन, ये, ये आपके रोमन अंक हो जाते हैं जैसे, तो इसमें सब में ये क्या है, कोष्टक का यूज हुआ है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। पर यह प्रशिक्षण चार्ट पेपर पर विराम चिन्हों का प्रयोग किस प्रकार करेंगे, यह जो 2018 में देखिए ये क्वेश्चन आया हुआ है। विराम चिन्हों के प्रकार उदाहरण सहित लिखिए, विराम चिन्हों के भेद उनके संकेतों के साथ लिखिए। देखिए विराम चिन्ह जो ये क्वेश्चन आपका हो जाता है, ये देखिए फर्स्ट सेकंड थर्ड, कल भी हमने कल के वीडियो में भी ये चीज़ इस पे डिस्कस किया था कि ये आप लोगों के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, मतलब हर जगह पे ये होता ज़रूर है और हर सेमेस्टर में आप, आप पूछा भी जाता है, यानी कि ये आप लोगों के लिए वेरी वेरी वेरी, जितनी बार वेरी कहें उतना कम है, यानी कि आपको इम्पोर्टेंट है। इसलिए आप इसको अच्छे से तैयार कीजिए, कोई भी कंफ्यूजन ना रखिए, सारे चिन्हों को अच्छे से समझिए। और कल हमने एक आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था, लेकिन किसी ने उसका आंसर नहीं दिया, कमेंट बहुत आए लेकिन उसका आंसर नहीं आया, ठीक है ना। तो उसका आंसर दें तो मैं इस तरह से कोई क्वेश्चन रोज एक क्वेश्चन रख लूँ कि हाँ मैं आप लोगों से पूछूं, तो इस तरह से आप लोगों की तैयारी भी और भी अच्छी हो जाएगी। जब आप कहते नहीं है कि ग्रुप स्टडी एक बहुत अच्छी चीज़ होती है, या आपसे कोई क्वेश्चन कर रहा है और आप उसके आंसर दे रहे हो, और ये जब कोई चीज़ इंपॉर्टेंट होती है तभी कोई उसका क्वेश्चन, जैसे अब हम आपको पढ़ा रहे हैं तो हम वही चीज़ें आपसे डिस्कस करेंगे जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट होंगे, है ना।
तो आप लोग जो हम अगर क्वेश्चन क्या करें तो उसका आंसर आप लोग ज़रूर दिया कीजिए। उसके बाद देखिए क्वेश्चन है, विराम चिन्हों के भेद उनके संकेतों के साथ लिखिए। तो देख लेते हैं, नाम है, जैसे जो चिन्ह है उनके नाम और उन चिन्हों के जो सिंबल है, मतलब जो चिन्ह है वो कैसे दर्शाए जाते हैं और उदाहरण। जैसे अल्प विराम, अल्प विराम क्या होता है? जो अर्ध विराम से भी छोटा होता है वो क्या होता है? वो अल्प विराम होता है। तो अल्प विराम कहाँ पे यूज होता है? जैसे दो तीन चार लोगों के नाम साथ में लेना हो, या दो तीन चार शहरों के नाम साथ में लिखना हो, या कई सब्जियों के नाम आपको बोलने हो, तो क्या करेंगे आप? थोड़ी सी सांस लेके फिर बोलेंगे, थोड़ी सी सांस लेकर फिर बोलेंगे, तो थोड़ी सी हल्की सी सांस लेना यानी कि वो क्या होता है? वो अल्प विराम होता है। और चिन्ह आपका इस तरह से होता है, ठीक है ना। जैसे राम, श्याम, कृष्ण। अब यहाँ पे देखिए आपने राम, श्याम, कृष्ण, यानी हल्का हल्का आप ठहरे, इसके लिए आप अल्प विराम का यूज करेंगे। और मुरारी विद्यालय से घर चले गए, अब आपने कंप्लीट कर लिया यानी पूर्ण विराम लगा दिया। उसके बाद पूर्ण विराम क्या होता है? अभी देखिए यहाँ पे आपने पूर्ण विराम किया, अब इसकी डिफिनेशन भी देख लेते हैं। पूर्ण विराम वो होता है जब हम सेंटेंस को पूरा कर लेते हैं और लास्ट में जो चिन्ह लगाते हैं उसको पूर्ण विराम कहते हैं, ठीक है ना। और पूर्ण विराम आपका कैसा होता है? तो ये एक खड़ी लाइन यानी ये पूर्ण विराम है। तो ये अल्प विराम से भी बड़ा होता है और अर्ध विराम से भी बड़ा होता है, यानी अल्प विराम से ज्यादा बड़ा होता है और अर्ध विराम के दो गुना होता है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं। प्रश्नवाचक चिन्ह देखिए इस तरह का प्रश्नवाचक चिन्ह होता है, ये देखिए आपका दिख रहा है, तुम्हारा नाम क्या है। अब आपका क्या बीच में आए, क्या पहले आए, डब्ल्यू एच फैमिली का यूज हो, यानी वहां पे प्रश्नवाचक चिन्ह लगना है। तो क्यों, कब, कैसे, कहाँ, वहां पे प्रश्नवाचक चिन्ह। कोई आपसे क्वेश्चन कर रहा है, क्या तुम विद्यालय गए थे, क्या तुम विद्यालय गए थे, यानी तुमसे कोई क्वेश्चन कर रहा है, ठीक है ना। ये क्या है, ये क्या है मतलब, तो क्या है, वो क्वेश्चन कर रहा है, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो चीज़ बुक में लिखी हुई है बिल्कुल सेम टू सेम आप, आप वैसा ही लिखें। आप अपने तरफ से एग्जाम्पल लिख सकते हैं, अपने तरफ से परिभाषा लिख सकते हैं, जब आपको पता है तो आप लिख सकते हैं अच्छे से, है ना। अब यहाँ पे देख लेते हैं विस्मयादि बोधक चिन्ह। अब विस्मयादि बोधक चिन्ह ऐसा होता है, कैसा होता है, एक लाइन होती है खड़ी और एक बिंदु नीचे लिखा लगा होता है। तो ये कब लगाया जाता है? जैसे हर्ष, शोक, ऐसा कुछ। जैसे कोई बहुत अच्छी खबर आपने सुन ली, अरे वाह ये तो बहुत अच्छी खबर है, है ना। तो आप मतलब क्या है, आप विस्मयादि बोधक चिन्ह का यूज करेंगे क्योंकि आप बहुत खुश हैं, हर्ष है ना। और शोक, जैसे ऐसा ईश्वर ना करे ऐसा हो, लेकिन जैसे किसी को चोट लग गई, ठीक है, अरे ये कैसे हुआ, है ना, अरे आपने क्या किया, शोक, आपने शोक जताया है ना, दुख जताया, तो आप ऐसा ही चिन्ह इसका यूज करेंगे। या किसी को जॉब मिल गई है ना, तो अरे वाह बहुत खुशी की बात है, आपको जॉब मिल गई है ना, आपने बड़ा स्ट्रगल किया भाई, आपको जॉब मिल गई, तो आपने क्या किया, खुशी जाहिर की। जब खुशी जाहिर की तो आपने इस चिन्ह का यूज किया। या, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा इस चिन्ह का आपने यूज किया, ठीक है ना। अब देख लेते हैं अर्धविराम। तो अर्धविराम का मतलब क्या हो जाता है, अर्धविराम अभी डिस्कस कर चुके हैं, फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं। अर्धविराम वो होता है जो पूर्ण विराम से आधा होता है और अल्प विराम से बड़ा होता है, ठीक है ना। तो आपका जो ये चिन्ह हो जाता है तो एक बिंदु ऊपर और इस तरह से ये आपका अर्धविराम हो जाता है, ठीक है। जो चाहो सो करो और उसके बाद चिन्ह है ना, जो चाहो सो करो। अब मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा, आप इसके बीच में आप ये चिन्ह लगा सकते हैं, ये लगता है इस तरह से। अवतरण चिन्ह, अवतरण चिन्ह जैसे भारतीय ग्रंथों के गीता का विशेष महत्व है। अब कोई चीज लिखनी है आपको, यहाँ पे गीता लिखा हुआ है, ठीक है, तो आपने क्या किया, इस अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया और बीच में गीता लिखा, ठीक है ना। ये आपका क्या हो जाता है, ये अवतरण चिन्ह हो जाता है। और यहाँ पे ऐसे भी आपने ऐसे भी ऐसे भी चिन्ह लगाते हो ना आप लोग। तो महावीर स्वामी ने कहा जीव हत्या पाप है, तो इस तरह का चिन्ह आप लगाया जाता है, आप लोग लगाते हो। तो I hope आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर कहीं पे कोई कंफ्यूजन या डाउट रह गया है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई आप लोगों को ज़रूर से ज़रूर देंगे। अब देख लेते हैं विस्मयादि विस्मयादि सूचक चिन्ह किसे कहते हैं, सोदाहरण समझाएं। देखिए वही चीज़ अभी हम लोग उस पर डिस्कस कर चुके हैं, फिर भी देख लेते हैं। विस्मयादि बोधक चिन्ह आपका इस तरह से हो जाता है। कब लगता है? वाक्य में हर्ष यानी बहुत खुशी है ना, घृणा, किसी से नफरत, छी, हम्म ऐसे करते नहीं आप, कोई वैसी चीज देख लेते हैं या किसी से कोई घृणा होती तो इस तरह से शोक, भय, डर लग रहा है आप लोगों को, किसी को डर लग रहा है तो ऐसे आप विस्मयादि बोधक चिन्ह उसमें यूज करें। भाव को प्रकट करने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जैसे वह मजा आ गया, यानी वह मजा आ गया, तो ये क्या है, ये घृणा तो है नहीं, शोक तो है नहीं, भय तो है नहीं, क्या है, हर्ष है, है ना, तो वह मजा आ गया इसमें। या विस्मयादि या संबोधन सूचक चिन्ह वाक्य के अंत में प्रयुक्त होता है। हर्ष, विषाद, घृणा, आश्चर्य, भय, आज्ञा आदि मनोवेग सूचक शब्दों, पदबंधों, उपवाक्यों तथा वाक्यों के अंत में, जैसे आह, उसे कितना दुख हो रहा है, जैसे आह, जैसे कोई चीज दुख की आप उसने सुनी है ना, शब्द, विषाद, इतनी लंबी दीवार, पदबंध, आश्चर्य, कैसा सुंदर दृश्य है, है ना, यहाँ पे क्या है, आश्चर्य है ना, वाक्य हर्ष है।
अब यहाँ पे क्या आश्चर्य से और हर्षचकित हैं संबोधन के लिए, जैसे अध्यक्ष महोदय अब हमारी बात सुनिए, ये संबोधन है, है ना। योजक चिन्ह लगाते हुए दो उदाहरण दीजिए। अब योजक चिन्ह कौन से होते हैं, कौन सा होता है योजक चिन्ह, कौन से नहीं कौन सा होता है ये समझिए। तो इस तरह का होता है, है ना। जैसे आप कुछ लिखने चलते हो तो जैसे उदाहरण कोई चीज़ है, उदाहरण ऐसे लिखा, उदाहरण, या ऐसे लिखा आपने, जैसे जैसे करके आप ऐसे करते हो ना, उसके बाद आप लिखना स्टार्ट करते हो, तो वही आपका क्या हो जाता है, योजक या विभाजक चिन्ह। आपने मतलब जैसे को अलग कर दिया और उसकी चीज़ों को अलग कर दिया। निम्नलिखित स्थितियों में इसका प्रयोग किया जाता है, किसका, इस वाले चिन्ह का। तुलनात्मक सा सी से के पहले भरत सा भाई, सीता सी पत्नी। देखिए भरत सा, अब यहाँ पे क्या है, सा सी से के पहले, तो से पहले यानी सा देखो यहाँ पे है, यहाँ पे सी है तो उससे पहले। द्वंद्व तथा तत्पुरुष समास में जैसे रात दिन, रात और दिन होता है लेकिन इसको इस तरह से दिखाते हैं रात और दिन। जैसे भूखा प्यासा, तो यहाँ पे ऐसे भी लिखा होता है भूखा और प्यासा, लेकिन यहाँ पे और प्यासा ना करके यहाँ पे क्या करते हैं, इस चिन्ह का यूज करते हैं। भाई बहन तो भाई और बहन, लेकिन इस चिन्ह का ही यूज करते हैं ज़्यादातर। और जब पूछा जाता है तब आप उसको और करके आप बताते हैं, एग्जाम्पल देते हैं। प्रयोग स्थल यहाँ तक हो जाता है। अक्षरों में लिखी जाने वाली संख्या और उसके अंशों के बीच, जैसे एक चौथाई, एक तिहाई, मध्य के अर्थ में अगंध, रावण संवाद में जब तब घट घट गाते गाते धीरे धीरे हाय हाय छोटे छोटे, यानी जब आप एक चीज़ को दो बार लिखेंगे तो उसके बीच में भी ये चिन्ह लगता है। कौन सा चिन्ह लगता है, तो योजक चिन्ह लगता है। विलोम शब्द किसे कहते हैं? विलोम मतलब क्या होता है, उल्टा होता है। किसी चीज़ को आपने कहा अच्छा तो उसका उल्टा क्या हो गया, खराब। रात आपने कही तो उसका उल्टा क्या हो गया, दिन हो गया। यही विलोम शब्द होते हैं। विलोम शब्द जब दो शब्द परस्पर विपरीत उल्टा अर्थ देते हैं तो वे एक दूसरे के विलोम कहलाते हैं। विलोम शब्दों को ही विपरीतार्थक शब्द का, विपरीतार्थक यानी विपरीत है, मतलब उल्टे हैं। कि हम कह रहे हैं सीधा चलो तो आप चल रहे हो उल्टा, आप हम कह रहे हैं वो शख्स गोरा है तो आप कह रहे हो काला। तो इस तरह से क्या है, उल्टा चलना है, विपरीत चलना है, जो कहेंगे उसका अपोजिट। तो अपोजिट ही क्या होता है, विलोम शब्द। विलोम शब्दों में ध्यान रखने योग्य बात यह है कि तत्सम शब्द का विलोम तत्सम शब्द ही होगा और तद्भव का विलोम तद्भव ही होगा। अग्र का विलोम पश्च, ये चीज भी ध्यान रखिएगा कि ऐसा नहीं कि अगर तत्सम है तो आपने तद्भव में बना दिया और तद्भव है तो तत्सम, जैसा हो आप उसी में बनाइएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं कि पश्य ही होगा और नया का विलोम तो पुराना होगा, है ना। किसी भी स्थिति में अग्र का विलोम पीछे तथा नया का विलोम प्राचीन नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए है वही चीज, मतलब वही है, लेकिन अगर आपका क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि अगर आपका तद्भव में है तो आप तद्भव ही लिखिए और तत्सम है तो तत्सम ही लिखिए। यहाँ पे कुछ उदाहरण है, अल्पायु मतलब दीर्घायु। अब कहें अल्प आयु को, अल्प आयु मतलब क्या होता है, कम आयु, और दीर्घायु मतलब ज्यादा आयु। अल्प आयु आया तो आपने लिख दिया ज्यादा आयु, तो नहीं, क्योंकि आपका तद्भव है तो तद्भव लिखिए, तत्सम है तो तत्सम लिखिए। अमृत तो विष, है ना। अतिवृष्टि अनावृष्टि, अमर तो मृत्यु, अपेक्षा उपेक्षा, अग्रज अनुज, अधम उत्तम, अग विग प्रग, अगम सुगम, अवनी अंबर, आद्र शुक, इहलोक परलोक, इष्ट अनिष्ट, ईश्वर जीव इति आदि, उपरी अथा उपसर्ग प्रत्यय, उग्र सौम्य, कीर्ति अपकीर्ति, करुण निष्ठुर, ज्योति तम और ज्वार भाटा, ताप शीत, तीव्र मंद। अब देखिए तीव्र यहाँ पे है तो तीव्र मतलब तेज होता है ना, मंद मतलब धीरे होता है, तो आप तीव्र है तो धीरे नहीं लिख सकते, और अगर मंद है तो आप तेज नहीं लिख सकते, तीव्र है तो मंद ही लिखेंगे। नूतन तो पुराना, उसके बाद है अंत आदि, अमावस्या तो पूर्णिमा, अस्त उदय, अनुलोम प्रतिलोम, अपमान सम्मान, आधुनिक प्राचीन, आविर्भाव तिरोभाव, आशा निराशा, आदान प्रदान, आयात निर्यात, आकाश का पाताल, है ना, इच्छा अनिच्छा, ईद मुहर्रम, इधर उधर, उपकार अपकार, उल्लास विषाद, एकत्र विकीर्ण, ऐश्वर्य अनैश्वर्य, कठोर कर्कश कोमल, कृतज्ञ कृतघ्न, जंगम स्थावर, जल स्थल, तिमिर प्रकाश, तुकांत आतुकांत, निर्दोष सदोष, यहाँ पे हो जाते हैं। समानार्थी शब्दों का आशय, अभी हम लोग कौन से पढ़ रहे थे, अभी हम लोग विलोम शब्द पढ़ रहे थे, यानी कि जो उल्टे होते हैं। अब क्या पढ़ेंगे, समानार्थी, जो समान हो, यानी समानार्थी क्या होते हैं कि उसके कई नाम हो, है ना, तो वही तो समानार्थी होता है। समानार्थी शब्दों का आशय उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। वो शब्द जो समान अर्थ प्रकट करते हैं उन्हें समानार्थी शब्द कहते हैं। और भी क्या कहते हैं समानार्थी शब्द को, आप लोग जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, बहुत इजी क्वेश्चन है। अग्नि तो इसका पावक हो जाता है आग, ज्वाला, अनल। अहंकार, दंभ, घमंड, अभिमान, सर्प, अपमान, तिरस्कार, अनादर, निरादर, बेइज्जती। अमृत, सुधा, मधु, पीयूष, सोम, गृह, भवन, सदन, आलम, आवास, घर, तालाब, सर, सरोवर, जलाशय, पद्माकर।
पृथ्वी, धरा, भूमि, धरती, अचला, वसुधा, पेड़, तरु, वृक्ष, पादप, द्रुम, विटप, मार्ग, राह, रास्ता, पथ, गम, संध्या, शाम, सोम, सांझ, दिवांत, ये हो जाते हैं। अब तुकांत शब्द पर अपने विचार स्पष्ट कीजिए। क्या कह रहे हैं? तो तुकांत शब्द, तुकांत शब्द कौन से होते हैं इसको समझ लेते हैं। वो शब्द जिनके आखिरी स्वर सहित वर्ण को दोहराते हुए और नए शब्द बनाए जाएं, यानी कि उससे मिलते जुलते, कहते नहीं कि तुकबंदी, तो वो तुकबंदी यानी कि है ना, उन्हें तुकांत शब्द कहते हैं। ऐसे शब्दों का प्रयोग गीत, कविता तथा शायरों में किया जाता है, जिससे भाषा अति आकर्षित हो जाती है तथा सुनने में रोचकता आती है। यथा इसका प्रयोग प्रायः काव्य रचनाओं में होता है। इनके उदाहरण स्वरूप कुछ शब्द निम्नलिखित हैं। नट, काम, माया, नहाया, कहाँ, खट, दाम, खाया, बहाया, वहाँ। जैसे नट, अब यहाँ पे देखिए नट, खट, झट, पट, नष्ट। अब यहाँ पे देखिए है आपका नट, ये आपके इतने दिए हुए हैं, अब इसको सबको बनाना है, ठीक है ना। तो नट देखिए, नट, खट, झट, पट, नट एक जैसे हुए ना। फिर उसके बाद काम, दाम, नाम, शाम, माई। उसके बाद है माया, खाया, साया, लाया, लाई, आई, नहाया, बहाया, चलाया, मनाया, जनंतर, कहाँ, वहाँ, जहाँ, यहाँ, रोया। यानी सब एक जैसे, ऐसा लग रहा है कि मतलब तुकबंदी यहाँ पे तुकांत ये तो है नटखट झटपट। तो इस तरह से क्या होता है, ये क्या हो जाते हैं, तुकांत शब्द हो जाते हैं। आतुकांत शब्द, आतुकांत आधुनिक कविता का लय तथा संगीत प्रधान एक रूप, जिसमें ना तो छंद शास्त्र के नियमों का ही पालन होता है, ना अनुप्रास या तुक का ही। वह कविता या छंद जिसके अंतिम चरणों में तुक या काफिया ना मिलता हो अतुकांत कहलाते हैं। जिसमें ऐसे तुकांत ना मिलते हो उसको क्या मतलब तुकांत है जिसमें मिलता हो, जिसमें और आतुकांत मतलब आ मतलब लग गया तो नहीं है ना। समान ध्वनि वाले शब्द बताएं। समान ध्वनि वाले शब्द प्रत्येक भाषा में प्राय कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो वर्तमान भिन्नता रखते हुए भी उच्चारण में समान होते हैं। समान सुनाई देने वाले इन शब्दों में अर्थगत कोई साम्य नहीं होता। इन शब्दों को समान ध्वनि वाले शब्द कहते हैं। असावधानी के कारण विद्यार्थी इन शब्दों का प्रयोग दूसरे के स्थान पर कर देते हैं, जिससे अर्थ का अनर्थ हो जाता है। इसी कारण इन शब्दों के अर्थ की जानकारी रहना अत्यंत आवश्यक है। इसी तरह से के कुछ शब्द युग्मों के अर्थ यहाँ दिए जा रहे हैं। कर्म, कार्यक्रम, सिलसिला, यानी समान ध्वनि वाले शब्द होते हैं और इसमें बहुत लोग कंफ्यूज भी रहते हैं, है ना। तो चीज़ों को समझिए, जैसे कर्म मतलब कार्य हो जाता है। अब ऊपर का में ऊपर रा लगा है तो ये कर्म हो गया, यानी कि कार्य हो गया, यानी काम करना हो गया। और क्रम, अब देखिए ये नीचे रा लग गया तो क्रम हो गया, तो इसका सिलसिला मतलब क्रम संख्या जैसे एक दो तीन, मतलब सिलसिला एक चालू हो गया है ना। उसी तरह से आपका हो गया कपट यानी धोखा। कपट खाली आपने का लिखा, पा लिखा और टा लिखा, ये क्या हो गया, इसका मतलब धोखा। लेकिन जब आपने लिखा कपाट, तो आ की मात्रा लगा दी तो ये हो गया दरवाजा। कोश हो गया। अब देखिए इसमें तो आपको थोड़ा सा फर्क लग रहा है कि आ की मात्रा भाई हो गई, कपट धोखा कपाट दरवाजा, लेकिन अब यहाँ पे समझिए कोश, कोश है जो ये कामे ओ की मात्रा और शरीफे वाला शाह, तो कोश मतलब हो जाता है शब्द संग्रह। लेकिन दूसरा जो कोश हो जाता है, पढ़ा इसको भी कोश जाता है क्योंकि पिछली शाह को हम शाह ही पढ़ते हैं, है ना, सा तो नहीं पढ़ते क्योंकि सा तो हम इसको पढ़ते हैं। अब ये कोश हो गया। अब इस कोश का मतलब क्या हुआ, तो ये खजाना हो गया, है ना। उसके बाद ग्रह, तो सूर्य चंद्र हो गया। अब आपने लिखा ग्रह इस तरह का, तो ये सूर्य चंद्र जो भी, ये सूर्य चंद्र हो गए। अब इसमें क्या हो गया, ग्रह। अब हमने क्या किया, गा में ऐसे वाला राह लगा दिया, इसका मतलब घर हो गया। तो ऐसा लग रहा है इसमें बहुत छोटी छोटी, मतलब बहुत छोटे छोटे परिवर्तन हैं, लेकिन चीजें कैसे बदल रही हैं, तो इन चीजों को समझिए, ठीक है ना। अब जैसे तरी गीलापन, तरी नाव, तुरंग घोड़ा, तरंग लहर, दार दिवस, द्वार दरवाजा, दिन दिवस, दीन गरीब, दारू लकड़ी, दारू यानी दारू, दा में आके। अब देखिए ये बिल्कुल एक जैसा लिखा है, छोटू ऊ की मात्रा और बड़ा ऊ की मात्रा। अब इसमें कंफ्यूजन ऐसे इन जैस, जैसे ये शब्द हैं इनमें बहुत कंफ्यूजन होती है, तो समझिए इसको। दा में आ की मात्रा, रा में छोटा ऊ की मात्रा, दारू मतलब लकड़ी। अब दारू, रा में बड़ा ऊ की मात्रा मतलब शराब, ठीक है। अब उसके बाद है दंश। दंश मतलब होता है डंक काट। यहाँ पे थोड़ा अलग है क्योंकि इसमें दा में अंक की बिंदी लगी है और शा, लेकिन कभी-कभी इसमें भी कंफ्यूजन होती है कि हो सकता है बिंदी छप गई हो, मिसप्रिंट हो, मगर ऐसा नहीं है। दंश मतलब डंक काट, और दा और शरीफे वाला शाह मतलब दस अंक, दस अंक। नीर, अब नीर जल और नीड़ घोष घोंसला। अब ना में बड़ी ई की मात्रा और रा तो नीर जल हो जाता है, और ना में बड़ी की मात्रा और अड़ा नीड़ मतलब घोंसला हो जाता है। नीर निहार, नियत निश्चित, नियति भाग्य, नीरज कमल, नीरद बादल, निर्झर झरना, निर्जर। अब देखिए निर्झर और निर्जर, ना में छोटी की मात्रा और झा ऊपर रा निर्झर हो गया, और ना में छोटी की मात्रा और जा और रा निर्जर तो देवता। निशाकर चंद्रमा, निशाचर राक्षस, नारी स्त्री, नाड़ी नब्ज, निशान झंडा, निशान चिन्ह।
पुरुष कठोर, पुरुष मर्द नर, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे पा में छोटा ऊ की मात्रा नहीं लगी है, पा में देखिए पा में छोटा ऊ की मात्रा, रा में पुरुष, ऐसे, तो ये क्या हो गया, ये आपका मर्द नर हो गया। लेकिन परुष, प और रुष, अब कभी कभी क्या होता है कि हो सकता है यहाँ पे पा में छोटा ऊ की मात्रा ऐसा, लेकिन नहीं, इसका मतलब होता है परुष मतलब कठोर और पुरुष मतलब मर्द या नर, आप कुछ भी कह सकते हो। घोष एवं अघोष ध्वनियों में अंतर स्पष्ट कीजिए। घोष, ऐसी ध्वनियों के उच्चारण में स्वर तंत्रियां परस्पर निकट रहती हैं जिसमें कंपन या तरंग पैदा होती है, वे घोष ध्वनियां हैं। घोष ध्वनियां सभी स्वर प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण वे घोष ध्वनियां हैं। घोष ध्वनियां सभी स्वर प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण या रा ला तथा हा कुल इकतीस वर्ण हो जाते हैं। उसके बाद है अघोष, इसके उच्चारण में स्वर तंत्रिका दूर रहती हैं तथा कंपन नहीं होती, इस प्रकार की ध्वनियां अघोष कहलाती हैं। अब यहाँ पे आपका हो जाता है देवनागरी लिपि से आप क्या समझते हैं, तो देवनागरी लिपि के बारे में समझ लेते हैं। हिंदी की लिपि कैसी है, तो हिंदी की लिपि देवनागरी लिपि ही तो है। इसका विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। वर्तमान रूप ब्राह्मी का विकास विकसित रूप है। समय समय पर देवनागरी लिपि में नई नई ध्वनियों और उनके लिए नए नए चिन्ह बना लिए गए हैं। यही कारण है कि आज हमारी वर्णमाला एवं लिपि संसार की सबसे विकसित वर्णमाला और लिपि मानी जाती। स्पष्टता और व्यंजकता में अन्य दूसरी कोई लिपि इसकी तुलना नहीं कर सकती है। संस्कृत, हिंदी, मराठी और नेपाली भाषाएं इसी लिपि में लिखी जाती है। अब क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है कि हिंदी के अलावा और कौन भाषाएं इस लिपि में लिखी जा सकती हैं, तो संस्कृत और हिंदी तो आपकी है ही है, मराठी और नेपाली भाषाएं है ना। बंगला और गुजराती लिपियां इससे काफ़ी मिलती जुलती हैं। गुरुमुखी, मुंडा, कैथी आदि लिपियां भी देवनागरी से ही विकसित हुई हैं। क्वेश्चन है देवनागरी लिपि का महत्व स्पष्ट कीजिए। देवनागरी लिपि आज संसार की सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि मानी जाती है। इससे संसार की लगभग सभी भाषाओं की ध्वनियों को उच्चरित कर सकने की शक्ति और क्षमता है। इस लिपि में जो लिखा जाता है उसका उच्चारण बिल्कुल वही किया जाता है, जबकि संसार की अन्य किसी लिपि में यह गुण रूप में नहीं मिलता है। इस लिपि में एक निश्चित वर्ण का प्रयोग ही उचित माना गया है। इसी कारण देवनागरी लिपि को वैज्ञानिक लिपि माना जाता है। अयोगवाह से आप क्या समझते हैं? अयोगवाह अंग और आह अयोगवाह कहे जाते हैं। इनका प्रयोग स्वर और व्यंजन दोनों में होता है। अब ऐसे क्वेश्चन आ जाए कि स्वर और व्यंजन में किसका प्रयोग होता है, तो अंग और आह दोनों का, ठीक है। बच्चों में झिझक दूर करने के लिए सरल रूप से कविता लिखिए। सर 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 उड़ी पतंग फर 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 उड़ी पतंग क्या है, बच्चों में झिझक दूर करने के लिए सरल रूप में कविता लिखिए। तो यहाँ पे हो जाती है कि सरसर सरसर उड़ी पतंग, फरफर फरफर उड़ी पतंग। संयुक्त वर्ण का अर्थ बताते हुए वर्णों को आकृति के आधार पर वर्गीकृत कीजिए तथा वर्णों को संयुक्त करने के नियमों पर प्रकाश डालिए। संयुक्त वर्ण, जब दो वर्ण मिलकर किसी शब्द में प्रयुक्त होते हैं तो उन्हें संयुक्त वर्ण कहा जाता है। इसमें कम से कम एक वर्ण स्वर रहित होता है, जैसे ग्वाला, रंभा, क्यारी, अंत आदि। वर्णों को उनकी आकृति के आधार पर निम्नलिखित वर्गों में बांटा जा सकता है। खड़ी पाई या अंत पाई वाले वर्ण, मध्य पाई वाले वर्ण, बिना पाई वाले वर्ण, विशिष्ट वर्ण। प्रथम वर्ग में आने वाले वर्ण खा, गा, घा, चा, झा, इया, अड़ा, ता, था और ना, पा, बा, भा, मा, या, ला, वा, शा यानी आपका शरीफे वाला शा और सपेरे वाला सा और क्षत्रिय वाला छा, त्रा और झा, ये हो जाते हैं। और द्वितीय वर्ग के वर्ण का, फा और हा आपका हो जाता है। बिना पाई वाले वर्ण छा, टा, ठा, डा, ढा, दा, हा। विशिष्ट वर्ण रा, विशिष्ट वर्ण तो रा हो जाता है। संयुक्त करने वाले नियम, प्रथम वर्ग वाले वर्णों को अंत्य पाई हटा दी जाती है, जैसे ख्याति, ग्वाला, च्यवन आदि। द्वितीय वर्ण में लटकी हुई सूंड हटा दी जाती है, जैसे क्यारी, फ्यूज, ब्राह्मण। तृतीय वर्ग वाले वर्णों के नीचे हलंत लग जाता है, जैसे उच्छ्वास, ट्यूब आदि। र विशिष्ट वर्ण माना गया है। जब यह अन्य वर्णों के साथ संयुक्त होता है अर्थात स्वर रहित होता है तो इसका स्वरूप ऐसा कि ये देखिए आपका हो जाता है कि रूप में होता है। उस समय इसका प्रयोग अगले वर्ण के रूप में होता है, जैसे क्रम तो क्रम, जैसे क्या है क, र, हलंत और मा। और लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, क कर्म है ना, यहाँ पे ये कर्म। रा के साथ जब अन्य कोई स्वर रहित वर्ण जुड़ता है तो रा अपना स्वरूप बदल लेता है और इस तरह से जो आपका हलंत हो जाता है, हलंत है ना, उसको क्या करते हैं इस तरह से के रूप में कर देते हैं। रा के वर्ण के हलंत वाला स्वरूप तब होता है जुड़ने वाले वर्ण अत्यंत पाई और मध्य पाई वाले वर्ग के हों, जैसे का प्लस रा, का और हलंत रा है ना, क्र, गा प्लस रा ग्र। रा के रूप का प्रयोग तब होता है जब संयुक्त होने वाला वर्ण बिना पाई वाले वर्ण का हो, जैसे टा प्लस रा ट्र, डा प्लस रा ड्र आदि। रा के प्रयोग में प्रायः लोग गलतियां करते हैं, अतः इसके मूल्यांकन में विशेष सावधानी की आवश्यकता होती है। पढ़े लिखे लोग भी आशीर्वाद जैसे अशुद्ध प्रयोग करते हैं, जबकि सही है आशीर्वाद। आशीर्वाद यानी देखिए आप जैसे लिखते हैं, सभी लोग जैसे बहुत ज़्यादा इस तरह से लोग लिखते हैं, है ना, आशीर्वाद, लेकिन लिखा कैसे जाता है आशीर्वाद, और आशीर्वाद, ये वा में रा लग, लगता है आशीर्वाद, जैसे अशुद्ध प्रयोग करते हैं, जैसे आशीर्वाद तो आशीर्वाद मतलब वा की जो आ, वा में आ की मात्रा ऊपर रा लगता है, और कुछ लोग लगाते हैं कहाँ पे है तो बड़ी शाह में बड़ी ई की मात्रा और ऊपर रा लगा देते हैं। ये आम सी बात है, लेकिन ये अशुद्धि है। जैसे उज्जवल, उज्जवल कैसे लिखते हैं, उज्जवल, ज्यादातर लोग ऐसे उज्जवल लिखते हैं। ज्यादातर आप देख लें, किसी से भी आप ट्राई कर लें, करवा लें, लेकिन ऐसे ही लिखेंगे। लेकिन जो शब्द सही है तो उज्जवल इस तरह है, लेकिन प्रचलन में यही लोग इसी तरह से लिख देते हैं, है ना। उसके बाद देख लेते हैं आरंभिक स्तर पर लेखन आरंभ कराने संबंधी सावधानियों का वर्णन कीजिए। तो समझ लेते हैं आरंभिक स्तर पर लेखन प्रारंभ करने संबंधी सावधानियां। बच्चों में लेखन आरंभ करने से पहले उनको मानसिक रूप से तैयार करना आवश्यक है। जब वे स्पष्ट रूप से वर्णों तथा शब्दों का उच्चारण करने लगे और उनकी उंगलियों की मांसपेशियां कलम पकड़ने में समर्थ हो जाएं, तभी उन्हें लेखन कौशल की ओर अग्रसर किया जाना चाहिए। इस संदर्भ में निम्न सावधानियां अपनाई जा सकती हैं। देवनागरी लिपि लिखने के लिए लकड़ी की बनी हुई मजबूत तथा चौरस आकार की चिकनी तख्ती होनी चाहिए। लेखनी सरकंडे, सरकोआ या किसी अन्य जंगली लकड़ी की बनी हो होनी चाहिए। इसके साथ साथ दवात की स्याही भी अच्छी तरह से तैयार कर लेनी चाहिए। जब बच्चा लिखते समय कुर्सी या ज़मीन पर बैठे तो उसकी रीढ़ की हड्डी सीधी होनी चाहिए और लेखन समय उसकी दृष्टि से 14 से 14 इंच की दूरी पर होनी चाहिए। दवात हमेशा बच्चे के दाईं ओर रखी जानी चाहिए ताकि उसे कलम डुबाने में कठिनाई ना हो। लेखनी को लिखने के भाग जीभ से लगभग एक इंच के ऊपर रखनी चाहिए। उंगली के बीच रखकर अंगूठे से दबाना चाहिए। तख्ती पर ऊपर नीचे और बाएं हाशिया छोड़कर लिखना चाहिए। इससे अक्षर सुंदर, सुडौल तथा समान अनुपात में लिखे जाते हैं। तो ऐसे ही तो कुछ तख्ती होती है ना, इस तरह से आपकी तख्ती हो जाती है और यहाँ पे ये पकड़ने वाला बना होता है। तो वही चीज़ है कि यहाँ पे हाशिए छोड़ देने चाहिए और यहाँ पे इस तरह से और फिर सुंदर सुंदर लिखना चाहिए। तो क्या होता है, अच्छी सुंदर ऐसे लगता है, देखने में भी सुंदर लगता है, है ना, सुडौल। और जब भी आप क्या बता रहे हैं कि जैसे कि जिसमें खड़िया रखी होती है, है ना, तो वो जो है आपकी तो वो यहाँ पे रखी होनी चाहिए, क्योंकि इधर आप जब रखेंगे तो इस तरह से, अब यहाँ पे बच्चा बैठा हुआ है तो क्या करेगा, इसमें डुबाएगा। और अगर आपने इधर रख दी या बच्चे ने इधर रख दी तो ऐसे घूम के उसको यहाँ पे आना पड़ेगा, है ना, ऐसे हाथ इसको यहाँ पे ला के तब डुबाना पड़ेगा, तो इस तरह से दिक्कत होती है।
उसके बाद हो जाता है सु, सुलेख लिखने का अभ्यास कॉपी पर ही करवाया जा सकता है। आजकल बाजार में सुलेख लिखने के लिए अनेक तरह की अभ्यास पुस्तिकाएं उपलब्ध हैं, जिसका प्रयोग बड़ी आसानी से किया जा सकता है। लेखन के समय बच्चों के समक्ष लेखन के सुंदर नमूने होने चाहिए। सुंदर नमूने श्यामपट्ट अथवा दीवार पर लिखे होने चाहिए ताकि बच्चों को लेखन के लिए प्रेरणा प्राप्त होती रहे। सुडोल, शुद्ध सुडोल तथा आकर्षक लेखन में अनुलेख, सुलेख तथा श्रुतिलेख के महत्व पर प्रकाश डालिए। यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, जैसे आपने देखा होगा ज़्यादातर बच्चे जब स्टार्टिंग से उनको चीज़ों को सिखाने जाता है वो क्या करते हैं, वो गलत चीज़ें ही लिखते हैं। जैसे उनको आ प्लस ज्ञान लिखने का तरीका ही नहीं आ पाता है और बहुत टाइम तक यानी लॉन्ग टाइम तक उनको लिखने का तरीका नहीं आ पाता है। वो क्या करते हैं, स्वर और व्यंजन को सभी को एक में मिला देते हैं उसमें। और जबकि लिखने का तरीका क्या होता है, आ से ज्ञात, आ से ज्ञा तक लिखने का तरीका क्या होता है कि छोटा आ से लगा के, यानी छोटा बड़ा, फिर छोटी बड़ी, छोटो बड़ो, ऋण, ए आए ओ आओ अंग आह, इतना तो आपको लिखना है, ये आपके स्वर हो जाते हैं। उसके बाद जब स्टार्टिंग करें का से, तो आप जो का की लाइन होती का, खा, गा, घा और अड़ा, ये इतना एक ही लाइन में तो लिखेंगे क्योंकि वर्ग में बटे हुए हैं। और बच्चे क्या करते हैं, ज़्यादातर इन सबका एक में मिश्रण कर देते हैं, यानी सबको मिला देते हैं, का खा गा घा अड़ा, फिर यहीं से चा और छा स्टार्ट कर देते हैं, जहाँ तक वो लाइन ना फिल हो पाए। जब वो लाइन भर जाती है तो मतलब लाइन के अकॉर्डिंग बच्चे चलते हैं। और ज़्यादातर हमने ये चीज़ भी देखी है कई बच्चों के कि उनकी कॉपी भी चेक होती है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये गलतियां ही बच्चों को क्या करती हैं, फिर वो उनका एक माइंड सेट हो जाता है कि नहीं इसी तरह से लिखा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जब स्टार्टिंग से ही उनमें सुधार होगा तभी तो बच्चे कुछ अच्छा कर पाएंगे, है ना। तो इस तरह से हो जाता है। देख लेते हैं सुलेख तथा श्रुतलेख का महत्व। अब सुलेख का भी तो बहुत महत्व है क्योंकि आप सुलेख से ही बच्चों की जो लिखावट है उसको सुंदर बना सकते हैं, और जब लिखने का अभ्यास ही बच्चे नहीं करेंगे तो क्या लिख पाएंगे, क्या सुंदर लेख लिख पाएंगे। अनुलेख का शाब्दिक अर्थ है जैसा पहले से लिखा गया वैसा ही लिखना, है ना। अनुलेख के अंतर्गत बच्चा उसी प्रकार लिखता है जैसे सुलेख में अध्यापक ने लिखा हो अथवा बच्चा हल्का हल्का लिखा हुआ लेख पर कलम फेर कर लिखने का अभ्यास करता है। अनुलेख में भाषा शिक्षण का लेख भी सुंदर तथा स्पष्ट होना चाहिए। अभ्यास पुस्तिका में जो हल्के हल्के अक्षर लिखे जाते हैं वे सुंदर आकर्षक होने चाहिए, तभी बच्चा उनका अनुकरण करते हुए सही लिखने का प्रयोग करेगा। वस्तुतः अनुलेख सुलेख लिखने के लिए एक ऐसी प्रक्रिया है जिसका प्रयोग करके बच्चे अपने लेख को सुधार सकते हैं। सुलेख का महत्व, सुलेख शब्द लेख से पहले सु उपसर्ग लगने से बनता है। इसका अर्थ है सुंदर तथा श्रेष्ठ लेख। भाषा शिक्षक को आरंभ से ही बच्चों में सुंदर लेख लिखने की आदत डालनी चाहिए। जो बच्चा आरंभ में सुंदर लेख लिखता है, आगे चलकर उसका हस्तलेख बड़ा ही सुंदर और आकर्षण बन जाता है। प्रतिदिन के व्यवहार में और विशेषकर परीक्षा में सुलेख का महत्वपूर्ण स्थान होता है। लेख को देखते ही परीक्षक के मन में विद्यार्थी के प्रति अनुकूल या प्रतिकूल भाव उत्पन्न होने लगता है। कहते नहीं है कि first impression is the last impression, क्योंकि कोई चीज़ पढ़ने से पहले उसको आंखों से देखा जाता है, है ना। तो जब कोई आपकी कॉपी, एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेगा तो सबसे पहले आपका जो सुंदर सुंदर लिखा हुआ है, जो आपने सुंदर सुंदर लिखा है उसको देखेगा, तो वो समझ जाएगा कि हाँ बच्चा कुछ है। और आपने कितना भी अच्छा लिखा हो, कितने भी एग्जाम्पल दिए हो, कितना भी कुछ, लेकिन आपका सुंदर लेख नहीं है, तो वही वाली चीज़ first impression is the last impression. तो क्या वो इम्प्रेशन जो होता है वो नेगेटिव की तरफ चला जाता है कि लेखन ऐसा है तो एक एक चीज़ बारीकी से पढ़ी जाए, है ना। वैसे क्या होता है कि इतनी बारीकी से भले चीज़ों को ना पढ़ा जाए, भाई आपका सुंदर सुंदर लिखा है और सही भी लिखते हैं, ऐसे नहीं है जो पढ़ने में अच्छे होते हैं वो सुंदर लिखते भी हैं और अच्छा पढ़ते भी हैं, लेकिन जब वो देखेंगे तो एक दो नंबर तो आपको ऐसे ही मिल जाते हैं, है ना। ये चीज़ तो आप सभी लोग जानते होंगे। यहाँ पे हो जाता है बच्चों के लेखन को सुधारने के लिए सुलेख पुस्तकों का उपयोग किया जा सकता है। इस पुस्तिका में सुंदर सुडौल तथा समानुपात में बड़े अक्षर, शब्द तथा वाक्य छपे रहते हैं। अगली पंक्तियों में हल्का हल्का लिखा होता है, ऐसे डैश जैसे हल्का हल्का लिखा नहीं होता है, जिसके ऊपर बच्चों को अपनी कलम या पेंसिल चलानी होती है। आपने छोटे बच्चों को देखा होगा, ऐसे वर्क आपका ऐसे वर्क होता है। इसमें क्या करना होता है, बच्चों को फेरना होता है कि अच्छे से आप इस पर फेरो। तो जब बच्चे फेरते हैं तो उनकी आदत पड़ जाती है कि वर्ड इस तरह से बनाने हैं। निम्नलिखित उपायों पर ध्यान देने से बच्चों का लेख सुंदर बन सकता है। यहाँ पे देखिए कलम पकड़ने की पद्धति बिल्कुल सही होनी चाहिए, है ना। जब कलम पकड़ने की पद्धति सही होगी तभी तो बच्चा अच्छे से लिख पाएगा। खुरदुरे और रद्दी कागज़ या खराब पेन तथा फीकी स्याही से कभी नहीं लिखना चाहिए, इसी से सुलेख प्रक्रिया खराब हो जाती है। सुविधा के अनुसार सबसे पहले यह निश्चित कर लेना चाहिए कि बच्चा बाईं ओर अक्षर लिखना लिखता है, सीधा या दाईं ओर, जो भी स्थिति बने हमेशा उसी का अनुसरण करना चाहिए। बच्चों के बैठने का तरीका और लेखनी पकड़ने की विधि बिल्कुल सही होनी चाहिए। भाषा शिक्षक पर इस बात का ध्यान रखें कि बच्चे शीघ्रता से ना लिखें, क्योंकि शीघ्र लिखने से अक्षर बिगड़ सकते हैं। क्योंकि जब बच्चों को आप सिखा रहे हैं लिखना तो उनको जल्दी से ना, ये नहीं कि फटाफट से लिखे, भले दो अक्षर बनाए लेकिन अच्छे अक्षर बनाए। दो दो करके कहते नहीं, बूंद बूंद से सागर बनता है। तो जब वो धीरे धीरे सीखेंगे फिर एकदम से सागर बन जाएगा, है ना।
हाथ को ढीला करके नहीं लिखना चाहिए, इससे अक्षर भद्दे बन जाते हैं। यदि किसी बच्चे का लेख बहुत खराब हो तो उसे कलम के द्वारा धीरे धीरे लिखने का अभ्यास कराना चाहिए। अब देख लेते हैं श्रुतलेख क्या है। श्रुतलेख, इसका महत्व स्पष्ट कीजिए। देखिए 2018 में भी आया हुआ क्वेश्चन है, 2019 में भी आया हुआ क्वेश्चन है। श्रुतलेख का अर्थ है सुनकर लिखना, यानी सुनकर लिखना यानी इमला, है ना। इसे श्रुतलेख भी कहते हैं। जब विद्यार्थी लिखने में प्रवीण हो जाता है और प्रतिलिपि भी लिख सकता है तब उसे श्रुतलेख लिखने की प्रेरणा देनी चाहिए। आजकल शिक्षक के स्थान पर ग्रामोफोन तथा टेप रिकॉर्डर का भी प्रयोग किया जा रहा है। इससे बच्चों को श्रुतलेख लिखने में काफी सहायता मिलती है और वे तीव्र गति से श्रुतलेख में व्यक्त हो जाते हैं। लेखन शिक्षण में श्रुतलेख का विशेष महत्व है। अनुलेख का शाब्दिक अर्थ है जैसा पहले से लिखा है वैसा ही लिखना। अनुलेख के अंतर्गत बच्चा उसी प्रकार लिखता है जैसे सुलेख में अध्यापक ने लिखा हो, अथवा बच्चा हल्का हल्का लिखे हुए अब डैश डैश ऐसे लिखा हुआ लेख पर कलम फेर कर लिखने का अभ्यास करता है। अनुलेख में भाषा शिक्षण का लेख भी सुंदर तथा स्पष्ट होना चाहिए। अभ्यास पुस्तिका में जो हल्के हल्के अक्षर लिखे जाते हैं वे सुंदर आकर्षक होने चाहिए, तभी बच्चा उनका अनुकरण करते हुए सही लिखने का प्रयोग करेगा। वस्तुतः अनुलेख सुलेख लिखने के लिए एक ऐसी प्रक्रिया है जिसका प्रयोग करके बच्चे अपने लेख को सुधार सकते हैं। गणित क्या है, अब यहाँ पे समझ लेते हैं गणित क्या है। यह एक यथार्थ और सत्य ज्ञान है। क्योंकि सत्य ज्ञान क्यों है, क्योंकि इसमें एक्यूरेट चीजें होनी चाहिए। ये नहीं अगर दशमलव भी आपने नहीं लगाया मतलब आपका आंसर गलत। अगर आपका माइनस का सवाल दिए हैं और आपने उसको प्लस कर दिया यानी आपका गलत। यानी क्या है, ये सत्य ज्ञान है, सच्चा ज्ञान है। और एक चीज और है, आप लोग तो मैथ खैर सभी लोग पढ़ते हैं क्योंकि आपके semester first second third fourth सारे सेमेस्टर में मैथ एक पूरा सब्जेक्ट ही है। तो आप लोगों ने सो जाना होगा, जिन लोगों ने पहले से मैथ नहीं ले रखी है अब उन्होंने मैथ ली, जैसे मतलब अब तो लेनी ही है क्योंकि कंपलसरी है, तो आपने जाना होगा कि कितना परिवर्तन होता है चीज़ों को समझने में और आप लोगों में कितनी बारीकियां आई होंगी, है ना। क्योंकि मैथ पढ़ने से बड़ी बारीकियां आ जाती हैं, अपने आप ही में ऐसा लगता है कि हाँ हमको जो भी काम करना है वो बहुत ही अच्छे से करना है। और वैसे भले आप इतने अच्छे से ना करते हो, मतलब करते होंगे ऐसा नहीं है, लेकिन इतने अच्छे से भले ना कर पाते हो, लेकिन अब जब से आप मैथ पढ़ना आपने स्टार्ट किया होगा तब से आप चीज़ों को बहुत ही अच्छे से करते होंगे, क्योंकि आपको ये ज्ञान हो गया मैथ का जो फॉर्मूला है वो आप हर, आपने हर एक चीज़ों पे उसको फिट कर लिया होगा कि नहीं अगर ऐसी है, अगर एक पॉइंट की भी गलती हो गई तो मतलब गलत हो गया, यानी हर चीज़ में यही तो नियम लागू होता है। तो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा चीज़ों में सुधार आया होगा। ये एक यथार्थ और सत्य ज्ञान है। किसी यह किसी कथन की सत्यता या असत्यता की परख तर्क के आधार पर करता है, या तार्किक क्षमता का विकास करता है, या चिंतन शक्ति का विकास करता है, या रटने पर कम बल देता है, या अन्य विषयों के अध्ययन में सहायक है। यह मस्तिष्क को अनुशासित करता है। संख्या किसे कहते हैं? संख्या यानी नंबर। इकाई या इकाइयों का मेल संख्या कहलाती है, अथवा कोई भी इकाई जितनी बार ली जाती है वो संख्या है। कोई भी संख्या जो 10 अंकों की सहायता से लिखी जाती है वो अंक है।
दस अंक यानी जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब इसमें देखिए जीरो लग गया तो ये क्या, ये पूर्ण संख्या है, जीरो नहीं लगा तो ये प्राकृतिक संख्या। हालांकि यहाँ पे क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, मैंने क्लियर कर दिया। उदाहरण चार सौ निन्यानवे, छः हज़ार, एक हज़ार सात सौ छियानवे आदि। कुछ भी आप एग्जाम्पल में लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि यही अंक आप एग्जाम्पल में लिखें। संख्या रेखा को दर्शाइए। संख्या रेखा पूर्णांक संख्या की श्रृंखला को दर्शाने के लिए जिस रेखा को प्रयोग में लाया जाता है उसे संख्या रेखा कहा जाता है। और यहाँ पे देखिए ये क्या चीज़ है, ये आपका जैसे यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होता है तो इधर की संख्या एक दो तीन, और आपको अच्छे से पता है जैसे आपने एक रुपया कमाया, ठीक है, एक रुपये के बाद आपने एक और कमा लिया तो दो रुपये हो गए ना, और दो के बाद आपने एक रुपया और कमा लिया तो तीन रुपये हो गए, यानी आपका प्लस में होता चला गया, आपकी वैल्यू क्या है बढ़ती चली गई। लेकिन यहाँ पे माइनस, अब इस वाले देखिए यहाँ पे एक जो है इसका मान कम है और इससे ज़्यादा दो का मान है, इससे ज़्यादा तीन का मान है। भाई जब आपके पास एक रुपया था तो आप थोड़े थे, फिर जब एक रुपया और हो गया तो आप थोड़े और ज़्यादा हो गए, जब तीन रुपये हो गए तो थोड़े और ज़्यादा हो गए, यानी कहने का मतलब ये है आपके पास चीज़ें और हो गई है ना। लेकिन यहाँ पे इसका ये अपोजिट होता है। क्या अपोजिट होता है कि जैसे माइनस एक है, आपने किसी से कर्ज लिया, उधार लिया एक रुपया, तो आप कितने के कर्ज बने, एक रुपये के बने। लेकिन जब आपने दो रुपये उससे उधार ले लिए तो आप कितने के बने, यानी आप और माइनस में चले गए। फिर जब आप तीन रुपए उससे आपने उधार लिया तो तीन रुपए के आप माइनस में चले गए, यानी कि और आप ज़्यादा माइनस में जा रहे हैं। इस तरह से आप ऐसे ही आप चले जाएंगे, यानी जितना आप लेते चले जाएंगे उतना माइनस में चले जाएंगे। और इधर का ये है आप जितना कमाते चले जाएंगे, जितना इकट्ठा करते चले जाएंगे, आप उतना प्लस में होते चले जाएंगे। और अगर बात की जाए पूर्णांक संख्या जो सबसे आपकी छोटी होती है वो कौन सी होती है, तो ये इन्फिनाइट तक जाती है। इन्फिनाइट मतलब अनंत तक। तो जो आपका ये हो जाता है ये माइनस इन्फिनाइट यहाँ पे हो जाता है, यानी माइनस इन्फिनाइट की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे माइनस यहाँ पे लग गया, माइनस इन्फिनाइट की बात कर रहे हैं। तो ये होता है, ये पूर्णांक होता है, ये सबसे छोटा पूर्णांक होता है। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये आपके मैथ में आप लोगों को बड़ी हेल्प कराने वाला है, और जो मैंने ये सारी प्रक्रिया आपको बताई है तो ये आपकी मैथ में बहुत ही हेल्प कराएगी। हालांकि इसमें जो आपका ये सब्जेक्ट ही है इसमें भी बहुत हेल्प कराएगा। छोटे बच्चों को गिनती सिखाने की एक शैक्षिक गतिविधि लिखिए। संख्याओं को गिनना पढ़ना सिखाने की किन्हीं दो गतिविधियों का उल्लेख कीजिए। गिनती सिखाने की संबंधी मुख्य बातें, ये देखिए 18 में भी आया, यानी कि 2018, 2020, 2016, यानी कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। समझ लेते हैं आरंभिक स्तर पर गणित शिक्षण आरंभ करने हेतु शिक्षक को छात्रों को गिनती तथा संख्या के प्रतियों का अध्ययन कराना आरंभ करना, उसे इस कार्य हेतु सर्वप्रथम अग्र बातों का ध्यान रखना चाहिए। बालकों को गिनती एवं संख्या के प्रतियों का अध्यापन कैसे किया जाए, छात्रों को सीखने की रुचि किस प्रकार की हो, किस माध्यम से जल्दी सीख सकते हैं, वे व्यक्तिगत रूप से कितना अधिक से अधिक सीख सकते हैं, गणित शिक्षण का अध्ययन अध्यापन का उचित समय कौन सा है, बालक औपचारिक शिक्षण के अतिरिक्त क्या क्या सीख सकते हैं, बालकों के मानसिक स्तर का अध्ययन करना ये हो जाता है। बच्चों की गिनती के ज्ञान कैसे कराए कराएंगे बताएं। या आपका हो जाता है जीरो एक से जीरो नौ तक की संख्याओं को वस्तु चित्र की सहायता से गिनने व पढ़ने लिखने की प्रक्रिया को समझाएं। या आपका हो जाता है प्रारंभिक कक्षाओं में बच्चों की वस्तु चित्रों के माध्यम से गिनती का ज्ञान किस प्रकार कराया जाता है। यहाँ पे देख लेते हैं प्रारंभिक कक्षा निचली कक्षा में छोटे बच्चों को गिनती सिखाने के लिए वस्तुओं, चित्रों, प्रतीकों तथा लकीरों की सहायता ली जाती है। छोटे बच्चों को सिखाने के लिए खेल विधि सबसे सर्वोत्तम विधि है। गिनती सिखाने के लिए छोटे बच्चों को खेलने के लिए कुछ वस्तुएं प्रदान कराई जाती हैं। वो खेल में उन्हीं वस्तुओं से जोड़ना तथा घटाना सीखते हैं। क्रिया के अंतर्गत छोटे बच्चों के वस्तुओं में परिवर्तन करके सिखाना, जैसे गेंद के स्थान पर कांच की गोलियां आदि रुचि के अनुसार वस्तुओं को बदलकर गिनती सीखने में सबसे सरलता से जोड़ तथा घटाने में अपनी कुशलता का प्रदर्शन करते हैं। प्राकृतिक संख्याएं लिखकर समझाएं। प्राकृतिक संख्या क्या होती हैं? जैसे वो संख्या होती है जो एक से स्टार्ट होती हैं, ठीक है ना, और जिसमें जीरो नहीं लगा होता है। अब हम इसमें देख लेते हैं प्राकृतिक संख्या, जिन संख्याओं की सहायता से हम वस्तुओं की गिनती कर सकते हैं प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। क्योंकि बिल्कुल भाई, जब हम जिन वस्तुओं, कोई भी चीज़ है तो हम उसको गिनती कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास पुस्तक है, पांच पुस्तक हैं, तो एक दो तीन चार पाँच है ना, तो ये क्या है कि हम गिनती कर सकते हैं, लेकिन इसमें ज़ीरो नहीं लगा होता। अगर ज़ीरो लग जाता है तो ये कौन सी संख्या हो जाती है, तो ये पूर्ण संख्या हो जाती है। और ज़ीरो नहीं है तो ये प्राकृतिक संख्या है, ज़ीरो है तो ये पूर्ण संख्या है, ठीक है ना। और आपको पता है कि ज़ीरो का आविष्कार कहाँ हुआ, आप लोग कमेंट बॉक्स में कर, कमेंट करके बताएं। आरोही क्रम तथा अवरोही क्रम किसे कहते हैं? आरोही क्रम यानी सीढ़ियों से ऊपर चढ़ना, अवरोही क्रम यानी ऊपर से नीचे उतरना, यानी one two three four five six seven, इस तरह से आपका क्या हो जाता है, आपका आरोही क्रम हो जाता है। और नाइन एट सेवन और सिक्स फाइव और आपका फोर थ्री टू वन आपका क्या हो जाता है, यानी आप सीढ़ियों से नीचे उतर रहे हैं, ये अवरोही क्रम हो जाता है, ठीक है ना। तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। और बालकों को यह बात सिखानी होती है कि कक्षाओं में पढ़ते क्रम को आरोही क्रम कहते हैं तथा घटते हुए क्रम को अवरोही क्रम कहा जाता है, ठीक है ना। आप एग्जाम्पल देके भी समझा सकते हैं और सीढ़ियों वाला ये वाला भी एग्जाम्पल बहुत अच्छा होता है, बच्चों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है। गणित की संक्रियाओं का वर्गीकरण कीजिए। बालकों के द्वारा गिनती का ज्ञान प्राप्त कर लेने के पश्चात उन्हें गणित की मूल चार संक्रियाओं का अध्ययन कराया जाता है। मूल संक्रियाएं हैं जोड़, घटाना, गुणा, भाग, है ना।
बालकों की गिनती का अध्ययन करने के पश्चात उनको निम्न चार मूल संख्याओं का ज्ञान प्रदान किया जाता है, जो कि सरल से कठिन तथा स्थूल से सूक्ष्म की ओर बढ़ता है। उन्हें सर्वप्रथम सरल जोड़, दो संख्याओं का हासिल जोड़, एक संख्या का भाग तथा दो संख्याओं के हासिल का भाग इसी क्रम में शिक्षण दिया जाता है। यहाँ हम इन चारों मूल संक्रियाओं का अलग अलग अध्ययन प्रस्तुत कर रहे हैं। जोड़ की प्रक्रिया में हासिल का महत्व उपयोगिता बताएं। क्या कह रहे हैं? हासिल का महत्व। तो यहाँ पे समझ लेते हैं जोड़ का शिक्षण। जोड़ने का अभिप्राय है मूल संख्या में वृद्धि करना, बढ़ाना अथवा योग करना। यह गणितीय मूलभूत संक्रिया है। जब बालक संख्या गिनने का भली प्रकार ज्ञान प्राप्त कर लेता है तो उन्हें जोड़ना सिखाना अवश्य हो जाता है। उदाहरण, छात्रों का एक का जोड़ सिखाना, छात्र को जोड़ प्लस का निशान चिन्ह समझाना भी अति आवश्यक हो जाता है, क्योंकि जब आप बच्चों को यही नहीं समझा पाएंगे कि ये चिन्ह किसके हैं तो बच्चे क्या कर पाएंगे। वो तो जोड़ की घटा जगह पे घटाना और घटाना की जगह पे गुणा और गुणा की जगह पे भाग। लेकिन आप बच्चों को ऐसे समझाएं कि अगर आपने चिन्ह, जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप बच्चों को इस तरह से समझाएं, जैसे आपका ये जोड़ है, ये ये घटाना हो जाता है, ये गुणा हो जाता है, ये भाग हो जाता है। अब आपने चार और चार और प्लस, तो इसका मतलब क्या होता है, और चार और चार और माइनस, इसका एक ही संख्या में बच्चों को इस तरह के जो एग्जाम्पल दिए जाते हैं बहुत अच्छे से समझ में आ जाते हैं। फिर उसके बाद आपने चार और चार और ये, ठीक है, फिर उसके बाद चार और चार और भाग का निशान लगा दें, इस तरह से आप लगा दें, या अभी आप बच्चों को सिखा रहे हैं तो वो बच्चे कंफ्यूज भी हो सकते हैं, तो उनको इस तरह से ये दें कि ये देखिए निशान लगा हुआ है। अब देखिए आप बच्चों से कहेंगे कि देखिए यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार, यहाँ पे भी चार। अब बच्चों को ज्ञान नहीं है, उनके जो मन में आएगा वो बोलेंगे, क्योंकि बच्चे भाई जो मन में आता है वही बोलते हैं। लेकिन आपको बताना है, देखिए यहाँ पे सारा खेल किसका है, तो सिंबल्स का, जो ये चिन्ह है, जो ये निशान है, इन्हीं का सारा खेल है। अब यहाँ पे इस निशान को आपने किया, इस पे वर्क किया तो चार दूना आठ हो जाते हैं, यानी कि चार और चार आपने जब जोड़ा तो ये आठ हो जाते हैं। लेकिन ये सिंबल ही आने पर क्या हो जाता है, चार में से चार जाता है तो कुछ नहीं बचता है, क्योंकि इस सिंबल के द्वारा ही हमने वर्क किया है। ठीक है, अब गुणा है तो चार चक्कू सोलह हो जाता है, यानी देखिए क्या हुआ, यहाँ पे आठ आ गया, यहाँ पे जीरो आ गया, यहाँ पे सोलह आ गया। और जब आप इस तरह से इनको इस तरह से सरल भाषा वाला सिखाएं, क्योंकि ऐसे बच्चे समझ जाते हैं, चार एक कम चार, यानी कि इसी का ये चार और चार का आंसर आपका एक आया, यानी कितना फर्क है, सिर्फ किससे ये फर्क बना, सिर्फ आपका, सिर्फ कहिए या बहुत कुछ कहिए, सब कुछ इसमें खेल है निशान का, है ना। तो आप बच्चों को इस तरह से समझाएं। छात्रों का एक जोड़ सिखाना, छात्र को जोड़ प्लस का निशान समझाना आवश्यक। इसके लिए अभाव से उसका ज्ञान अधूरा रह जाएगा। अध्यापक कलमों के माध्यम से जोड़ का ज्ञान देंगे। यहाँ पे आपने ऐसे दिया और उसके बाद आपने बच्चों को सिखाया, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप लोग देख लें, पहला चरण इकाइयों को जोड़ वही चीज़ हो गई जो अभी हमने आप लोगों को बताया, आप लोग इसको देख लें, ठीक है ना, अच्छे से। अब घटाना का अर्थ, बिना उधार लिए घटाना की प्रक्रिया को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए, यानी कि बिना उधार लिए, जैसे कि यहाँ पे ऊपर छोटी संख्या है, नीचे बड़ी संख्या, तो क्या करेंगे आप, उधार लेंगे, तो ऐसी वाली नहीं, सिंपल सा जो घटाना है उसके बारे में, एक घटना से यानी एक संख्या से दूसरी संख्या को कम करना घटाना कहलाता है। घटाना जोड़ की विलोम यानी उल्टी हो, उल्टा होता है ना। तो बिना हासिल के घटाना यानी नौ में से चार गया तो पाँच बचा, आठ में से छः गया तो दो बचा और पाँच में से दो गया तो तीन बचा। लेकिन यहाँ पे अगर मान लीजिए चार में से नौ घटाना हो, है ना, और यहाँ पे आठ है, यहाँ पे छः है, तब आप इनसे उधार लेंगे तो ये उधार वाली प्रक्रिया पूछी ही नहीं गई है। यहाँ पे हो जाता है बिना हासिल के घटाना। ये देखिए उदाहरण है, आप कोई भी उदाहरण ऐसे दे सकते हैं जो आप, ज़रूरी नहीं है कि जो ये इसमें आपके मतलब आपके ये क्वेश्चन में छपा हुआ है, ये प्रिंट है तो यही आप दें, ज़रूरी नहीं है, इसका कोई वो नहीं है। नौ इकाइयों में से चार इकाइयाँ घटाने पर नौ इकाइयाँ माइनस चार इकाइयाँ पाँच इकाइयाँ, आप इस तरह से लिख दें, ऐसा वो नहीं है, ठीक है ना। तो और यहाँ पे आठ इकाइयों में से छः इकाइयाँ घटाने पर आठ इकाइयाँ माइनस छः इकाइयाँ बराबर दो दहाइयाँ, और पाँच सैकड़े में से दो सैकड़ा घटाने पर पाँच सैकड़ा माइनस दो सैकड़ा बराबर तीन सैकड़ा। इस तरह से विशेष घटाने के लिए सदैव बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाई जाती है, क्योंकि वो आप लोगों को पता है अगर बाई चांस छोटी संख्या है तो आप किसी से उधार लेंगे। वही वाली बात है, हमने आपसे या आपने हमसे कहा कि हमें सौ रुपये की ज़रूरत है और हमारे पास नब्बे ही रुपये हैं, तो हम क्या करेंगे, और देना भी बहुत ज़रूरी है, तो हम किसी से उधार लेंगे तभी तो उसमें सौ रुपये बनेंगे ना। तो ये हो जाती है प्रक्रिया, लेकिन बड़ी संख्या से ही घटाना रहेगा, छोटी संख्या से कैसे, फिर तो माइनस का आ जाएगा, है ना, माइनस का आएगा, माइनस मतलब कि अभी आप उधार में ही हैं, है ना, ऋणी है मतलब। और नियम एक संख्या से दूसरी संख्या को घटाने के लिए इकाई में से इकाई को, दहाई में से दहाई को, सैकड़े में से सैकड़े को तथा हजार में से हजार को ही घटाते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये आप यहाँ पे लिखे हुए हैं तो आप इसमें से इसको घटा दें, इसमें से इसको, इसमें से, ऐसा नहीं है। आप इकाई दहाई सैकड़ा, इकाई इधर से होती है ना और दहाई इधर से होती है ना, सैकड़ा इधर से होता है ना, तो आपका जो राइट हैंड है उधर ही से तो होता है, तो उधर ही से आप जो अंक हैं उस कुछ भी मतलब आप लिख सकते हैं, हमने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए, और हालांकि नंबर ही है, ऐसा तो है नहीं कि नंबर नहीं है, तो आप इस तरह से घटा सकते हैं। लेकिन इसका इससे घटाएंगे, इसका इससे घटाएंगे और इसका इससे घटाएंगे, ना कि इसका इससे, इसका इसके, ऐसे तो नहीं घटाना होता है। उसके बाद देखिए हैं छः सौ चौवन में से तीन सौ सड़सठ घटाएं, तो आप यहाँ पे इस तरह से घटा सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे कैसे घटाया गया है, वही चीज़ आ गई कि घटाना है तो यहाँ पे क्या है आपका, क्या कह रहे हैं, छः सौ चौवन में से तीन सौ सड़सठ घटाने हैं, तो आप इस तरह से घटा दें छः सौ चौवन और तीन सौ सड़सठ, है ना। तो अब आप जब घटाएंगे तो कैसे घटाएंगे, तीन सौ सड़सठ और क्या है यहाँ पे छः सौ चौवन और तीन सौ सड़सठ, कैसे घटाएंगे आप, तो आप इनसे लेंगे ना, उधार लेंगे, यहाँ पे तो खैर नहीं उधार लेंगे क्योंकि चार में से सात तो जा नहीं सकता, तो यहाँ से आप उधार लेंगे और जब उधार लेंगे तो कितना बनेगा, तो यहाँ पे चौदह बना, चौदह में से सात गए तो सात बचे, और यहाँ पे आपका कितना बचा तो चार ही तो बचा, क्योंकि इसने इसको एक रुपया दे दिया था। मान लीजिए आपके तीन दोस्त हैं, है ना, तीन दोस्त हैं और एक ने मांगा तो इसने दिया, लेकिन इससे मांगा और भाई देना भी बहुत ज़रूरी था, है ना, तो जब इस भाई इसके पास भी नहीं थे तो वो अपने दूसरे दोस्त से इसने लिया, फिर इसको ट्रांसफ़र किया। तो जब ट्रांसफ़र किया तो इनके पास तो हो गए, अब इनके पास घट गए और इनके पास पहले से ही घटे थे। अब इनको ज़रूरत पड़ी तो इन्होंने इनसे ले लिया। तो जब इनसे लिया तो यहाँ पे कितने बन गए, तो यहाँ पे इन्होंने एक दे दिया था तो यहाँ पे चार बचे थे, और जब यहाँ पे दस बना दिए, दस हो गए भाई, एक लिया तो दस हो गए, तो यानी दस का मतलब चार बचे थे तो चौदह हो गए, और चौदह में से छः जाते हैं तो कितना बचता है, आठ ही तो बचता है, तो आठ बच गए। अब यहाँ पे कितने भाई बचे, यहाँ पे इन्होंने इसको एक दे दिया था तो यहाँ पे बचते हैं पाँच, और जब पाँच बचते हैं, पाँच में से तीन जाता है तो कितने बचते हैं, तो दो बच जाते हैं। तो इस तरह से ये आपका आंसर निकल कर आ जाता है दो सौ सत्तासी। तो आप यहाँ पे इसको लिख दीजिए इस तरह से। उसके बाद आपका हो जाता है संबोधन निर्माण के क्षेत्र में, क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, तो संबोधन के अंतर्गत बहुत सी बातें आती हैं, परिणाम, तुलना, मापन और संख्या का लगभग मान बताना और प्रतिशत एवं आंकलन करना, इसके साथ ही बड़ी संख्याओं का अनुमान एवं उसका तर्कसंगत लगभग मान निकालना, इस बात का न्याय न्याय करना कि किसी दी हुई परिस्थिति में किसी संख्या के मान में कितनी शुद्ध यानी शुद्ध चाहिए, यानी कितना शुद्ध चाहिए, ठीक है ना। प्रतिशत और दशमलव से जुड़ी हुई आम जीवन की गणितीय समस्याएं हल करना और संख्या का मोटा मान निकालना, बड़ी संख्याओं को उनके मोटे मान के रूप में लिखने के पीछे क्या तर्क है तथा उसकी परस्पर तुलना करने की क्या सीमाएं हैं, किसी स्थिति के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मापन की इकाई चुनने का बोध, ये हो जाते हैं। उसके बाद आपका हो जाता है इकाई से दहाई तक बढ़ने में आने वाली समस्याएं क्या होती हैं, तो देख लेते हैं। एक से नौ तक के संख्यांक इकाइयाँ कहलाती हैं। वस्तुतः की बढ़ती हुई वस्तुओं की बढ़ती हुई मात्रा के प्रदर्शित करने के लिए बड़ी संख्याओं की आवश्यकता पड़ती है, जिससे कई अंक हो। इसके लिए बच्चों को सर्वप्रथम दहाई का ज्ञान होना चाहिए, आवश्यक है। उसके बाद सैकड़े का, और उसके बाद इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, सबका ज्ञान होना चाहिए, है ना। बच्चे दस वस्तुएं रखते हुए उन्हें गिनना चाहिए, परंतु वह दस की संकल्पना से भलीभांति परिचित नहीं है। इसको स्पष्ट करने के लिए शिक्षक बच्चों को बताएं कि नौ वस्तुओं में एक वस्तु को मिला दिया देने पर दस वस्तुएं प्राप्त होती है। इसके लिए संख्यांक दस, इस तरह से दस का प्रयोग किया जाता है। बच्चों में दस वस्तुएं, कंकड़, तीली, बीज, मोती आदि का एक बंडल बनवाकर दहाई का ज्ञान प्राप्त कराना चाहिए, यानी प्रदान करना चाहिए। और जैसे बच्चों को ग्यारह तीलियां देकर उनसे गिनवाएं, दस का एक बंडल बनवा देने पर एक तीली बच जाएगी। अतः दस तीलियां और एक तीली बराबर दस तीलियां अर्थात एक दहाई और एक इकाई, तो ग्यारह। भाग के गुण धर्म से आप क्या समझते हैं? तो भाजन गणित की वह प्रक्रिया है जिससे दो संख्याओं का गुणनफल और इन संख्याओं में से एक दिए रहने पर दूसरी ज्ञात की जाती है। गुणा करने का प्रक्रिया के विरुद्ध प्रक्रिया विभाजन का यह भाग करना कहा जाता है। जब किसी संख्या अंक में किसी संख्या अथवा अंक को एक या अधिक बार घटाया जाता है तो उसे भाग कहते हैं। संख्या अथवा अंक को जितनी बार घटाया जाता है उतनी ही बार भाग देना होता है। भाग को देखिए इस सिंबल से, है ना, चिन्ह से प्रदर्शित किया जाता है। भाग के प्रमुख अवयवों को स्पष्ट करते हुए भाग की क्या है क्रिया दर्शाएं।
तो भाग की संक्रिया को उदाहरण सहित समझाएं। भाग बंटवारा है जो बार बार घटाने की प्रक्रिया है। यथा एक टोकरी में चालीस सेब हैं, प्रतिदिन आठ सेब निकाले जाते हैं तो टोकरी कितने दिन में खाली हो जाएगी? तो प्रथम दिन में चालीस माइनस आठ तो बराबर। अब दूसरे दिन जब भाई चालीस थे तो आठ घटाए तो बत्तीस बचे। अब दूसरे दिन बत्तीस में से आपको आठ घटाने हैं तो चौबीस बचे। अब तीसरे दिन चौबीस में से आठ घटाने हैं तो सोलह बचे, और चौथे दिन सोलह में से घटाने हैं तो आठ बचे, और पांचवें दिन आठ में से आठ घटाने हैं तो शेष जीरो बचता है। इस प्रक्रिया में चालीस से आठ को पाँच बार घटाया गया है और आठ से पाँच बार चालीस को अर्थात पाँच चालीस, पाँच अथवा चालीस, और ये आपका हो जाता है चालीस, यहाँ पे चालीस और ये आपका आठ, तो आठ पंजे चालीस है ना, आठ पंजे चालीस यानी पाँच। उसके बाद हो जाता है विशेष वह संख्या जिसे भाग दिया जाता है भाज्य कहलाती है, तथा जिस संख्या से भाग दिया जाता है उसे भाजक कहते हैं। जितने बार भाग दिया जाता है उसे भागफल कहते हैं। घटाने पर जो बचता है वह शेषफल कहलाता है। यथा भाज, भाजक और भागफल, और यहाँ पे ये शेषफल बच जाता है। इस मूल संक्रिया के अध्ययन में अध्यापक सरल से कठिन तथा स्थूल से सूक्ष्म की ओर बढ़ता है, यानी जो सरल है उसको पहले समझाया जाता है, उसके बाद धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप कठिन चीजों की तरफ बढ़ा जाता है। पहले वह सरल भाग सिखाता है, फिर बालकों को हासिल वाले भाग सिखाता है, जिसका विवरण निम्न उदाहरणों से समझाया जा सकता है। उदाहरण, अड़तालीस अमरूद चार बच्चों में बा-, बराबर बांटे गए, प्रत्येक बच्चे को कितने अमरूद मिले? तो अड़तालीस यहाँ पे आपका हो जाता अड़तालीस, चार और आठ। अब चार बच्चों में बांटे गए ना, तो चार इक्कम चार इक्कम चार, और यहाँ पे कुछ नहीं बचा, और आठ यहाँ पे उतार लिए तो आठ चार दूना आठ, यही तो हुआ ना, चार दूना आठ और आठ में से आठ गया तो कुछ नहीं, यानी बारह। तो यहाँ पे आ जाता है बारह आंसर। प्रत्येक बच्चे को बारह अमरूद मिलेंगे, निम्न में भी लिखा जा सकता है। तो इस तरह से जैसे अभी हमने आपको बताया उस तरह से हो जाएगा। गुणा की संकीर्णता को उदाहरण सहित समझाएं। गुणा की संकीर्णता हो जाती है आपकी जोड़ की आसान विधि, यानी जोड़ की आसान विधि गुणा विधि कहलाती है, क्योंकि एक ही संख्या को बार बार जोड़ने की क्रिया गुणा रूप ले लेती है, ठीक है ना। और 26 को 5 से गुणा करें तो यहाँ पे पाँच का तीस, तीस का जीरो, पाँच का तीस हो जाता है, तीस का जीरो हासिल लगे तीन, पाँच दूना दस और तीन तेरह, यहाँ पे देखिए इस तरह से हो जाता है। और आप इसको इसे समझा सकते हैं कि दहाई कौन है, भाई इकाई इधर से स्टार्ट होती है, इकाई आपका इकाई जो है ज़ीरो हो गया, इकाई ज़ीरो है, एक सौ इतना आंसर आया ना, इकाई दहाई सैकड़ा आप ऐसे लिख सकते हैं, इसमें कौन सी दिक्कत है, है ना। गुणा करने के नियम। फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें।
इकाई का गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल को इकाई के स्तंभ के और दहाई का गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल को दहाई के स्तंभ से लिखना शुरू करते हैं। दहाई के गुणनफल में इकाई के स्थान पर शून्य लिख देते हैं। इसी प्रकार सैकड़े के अंक का गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल को सैकड़े के स्तंभ से लिखना शुरू कर देते हैं। इकाई और दहाई के स्तंभ में शून्य लिख देते हैं। आखिर में तीनों गुणनफलों का योग कर देते हैं। इस तरह से आपका हो जाता है। और अभी आपका जो क्वेश्चन है आपका बचा हुआ है, इकाई का अभिप्राय स्पष्ट कीजिए, है ना। यहाँ पे तो अभी कुछ क्वेश्चंस आपके बचे हुए हैं, इनको भी देख लेते हैं। एक सी वस्तुओं के समूह में से किसी एक वस्तु को उस वस्तुओं से समूह की इकाई कहा जाता है। तो एक सी वस्तुओं के क्या होता है कि समूह के समूह की इकाई कहा जाता है। दहाई को समझाएं, दहाई एवं सैकड़ा का अभिप्राय स्पष्ट कीजिए। नौ इकाई में एक इकाई जोड़ देने से दस इकाई या एक दहाई हो जाती। इसी प्रकार बीस इकाई को दो दहाई, तीस इकाई को तीन दहाई, चालीस इकाई को चार दहाई तथा पचास इकाई को पाँच दहाई कहा जाता है, है ना। यदि नब्बे इकाइयों में दस इकाई जोड़ देने से तीन अंकों की संख्या प्राप्त होती है, जिसे दाईं ओर से पहला अंक इकाई, दूसरा अंक दहाई, तीसरा अंक सैकड़ा कहलाएगा। इस प्रकार सौ इकाई के समूह को सैकड़ा या एक सौ कहेंगे। चूंकि सौ इकाई दस दहाई बराबर होता है, इसलिए दस दहाई के समूह को भी सैकड़ा या एक सौ कहते हैं। इस प्रकार बीस दहाई को दो सौ, तीस दहाई को तीन सौ और चालीस दहाई को जो है चार सौ तथा नब्बे दहाई को नौ सौ कहते हैं। सैकड़ा को समझाएं। तीन अंकों की पहली संख्या सौ होती है जो निन्यानवे से एक अधिक होती है। इसी प्रकार एक सौ चौबीस में एक सैकड़ा, दो दहाई और चार इकाई होंगे। उदाहरण एक सौ छप्पन बराबर एक सैकड़ा, पाँच दहाई और छः इकाई। आप ऐसे मान लें, इसको ऐसे समझें जैसे ये आपका इकाई हो जाता है, ये आपका दहाई हो जाता है और ये आपका सैकड़ा हो जाता है। तो इकाई कितनी है, छः है, और दहाई कितनी है, तो पाँच और एक ज़ीरो है ना, तो दस यानी कि आपका पाँच है और दस, और यहाँ पे सैकड़ा, तो इकाई दहाई सैकड़ा तो सौ है ना, और एक तो ये है ही है। इस तरह से आपका हो जाता है। स्थानीय मान व वास्तविक मान क्या है? स्थानीय मान को उदाहरण सहित समझाएं। स्थानीय मान किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाएं। किसी अंक का वह मान जो कभी नहीं बदलता उसे वास्तविक मान कहते हैं। जैसे दो सौ पैंतीस में दो वास्तविक मान है जबकि स्थानीय मान दो सौ है। हाँ बिल्कुल सही है। स्थानीय मान कैसे निकालते हैं, अगर इसमें से पूछ लिया जाए कि दो का स्थानीय मान, तो दो आप लिख देंगे और जितने अंक है उतने जीरो लिख देंगे, तो ये आपका स्थानीय मान हो जाता है। लेकिन जब वास्तविक मान अगर हम कहें तो आपका दो का दो वास्तविक मान है, तीन का तीन वास्तविक मान है और पाँच का पाँच है। इसको तो नहीं बदल सकते आप ना।
उसके बाद आपका क्वेश्चन है, संख्या 336 में दोनों छः के स्थानीय मान का अंतर ज्ञात करें। अब इसमें क्या कह रहे हैं, पहले आपको ये बताना है कि जो आपकी संख्या 636 है उसमें छः का स्थानीय मान, दोनों छः हुए ना, ये तो नहीं कहा एक का बताओ या दो का बताओ, तो दोनों का आपका बताना पड़ेगा। यानी संख्या 636 में छः के स्थानीय मान का अंतर बताना है। तो पहले वाले छः का जो स्थानीय मान है वो कितना है, तो देखिए पहले वाले यानी इकाई दहाई सैकड़ा, अगर हम इकाई की तरफ से स्टार्ट करते हैं तो हमारा हो जाता है ये छः ही हो जाता है। फिर हमारा इकाई दहाई सैकड़ा, तो ये हमारा हो जाता है छः सौ हो जाता है। अब इसमें क्या कह रहे हैं, स्थानीय मान का अंतर बताएं, तो आपका छः में से अंतर है, घटाना है ना, तो यहाँ से ऊपर से हम ऐसे घटा लेते हैं छः में ये आपका, तो यहाँ पे दस बने, दस में से आपका जाएगा छः, तो चार बचा, यहाँ पे नौ ही तो रहेंगे, तो नौ हो गए और आपके यहाँ पे पाँच हो गए, तो पाँच सौ चौरानवे। सिंपल सी बात है कि छः घटा दिए तो पाँच सौ चौरानवे हुए। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, अंतर ज्ञात करना है, और इन्होंने यहाँ पे क्या किया, इसको जोड़ दिया है, है ना, कि छः का छः, तीन का तीन, छः का छः। तो यहाँ पे तो अंतर का मतलब क्या होता है, अंतर का मतलब तो घटाना होता है ना, हम उसको घटाएंगे तभी तो अंतर आएगा। तो कितने का अंतर है, तो पाँच सौ चौरानवे और छः का अंतर हो गया है ना। तो इस तरह से आप करिएगा। अधिगम में शारीरिक समस्याओं से आप क्या समझते हैं, ये भाषा शिक्षण में किस प्रकार बाधा उत्पन्न करते हैं, भाषा शिक्षण में शारीरिक समस्याएं क्या, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। भाषा शिक्षण में छात्रों के शारीरिक दोषों जैसे दृष्टि दोष, उच्चारण, अनुकरण, उनकी मृदा मुद्रा आदि के आधार पर कई प्रकार की समस्याएं आ जाती हैं, जो कि कुछ अग्र प्रकार है। दृष्टि दोष, अधिकतर कक्षा के अंतर्गत बहुत छात्र ऐसे होते हैं जिन्हें श्यामपट्ट पर लिखी बातें स्पष्ट दिखाई नहीं देती। ऐसी स्थिति में वह साथ में बैठे छात्र की कॉपी को देखकर नोट करते हैं, जिससे गलतियां होनी स्वाभाविक हैं। समाधान, ऐसे छात्रों को कक्षा के आगे बैठाना चाहिए, आंखों की डॉक्टरी जांच करानी चाहिए। त्रुटिपूर्ण अनुकरण, अधिकतर छात्र दूसरों को आकर्षित करने की भावना से ग्रसित होते हैं, वे उच्चारण को गलत रूप में बदलकर बोलते हैं, यही उनकी आदत बन जाती है। गलत रीति से बोलना भाषागत दोष है। अन्य छात्र उस छात्र का अनुकरण भी करते हैं, ये दोषपूर्ण आदत है। समाधान, अध्यापक को ऐसे छात्रों की पहचान कर लेनी चाहिए, उन्हें रोकना चाहिए और उनकी ऐसी आदतों में सुधार लाने का प्रयत्न करना चाहिए। कुछ छात्र शाह को शाह यानी जो शरीफे पिछली शाह है उसको शरीफे वाला शाह, डा को डा, दा को ता बोलते हैं, उन्हें रोकना चाहिए। उच्चारण दोष, कक्षा में कई ऐसे बच्चे होते हैं जो तुतलाते तथा हकलाते हैं, ऐसे में कक्षा के अंतर्गत हास्यात्मक स्थिति बन जाती है, अर्थ का अनर्थ हो जाता है। वे कहना कुछ चाहते हैं तथा कहते कुछ और हैं, ऐसा अक्सर छात्र जल्दबाजी में करते हैं। समाधान, छात्रों को उच्चारण अवयव का ज्ञान कराना तथा उनका निदान करना चाहिए। चिकित्सक की सहायता से ऐसे दोषों को दूर किया जा सकता है। श्रवण दोष कम सुनाई देने से ऐसी समस्या आ जाती है कि छात्र शाह को शाह अंतर नहीं कर पाते। यह संप्रेषण की कमी का कारण है। समाधान छात्रों की ध्वनि का ज्ञान कराना चाहिए तथा ऐसे छात्रों की चिकित्सीय जांच कराकर श्रवण दोष करने, दूर करने का उपाय करना चाहिए। इस तरह से आपका हो जाता है। भाषा शिक्षण में संप्रेषण की समस्या तथा समाधान लिखिए। तो यहाँ पे समझ लेते हैं भाषा शिक्षण और आपका क्वेश्चन बस ये लास्ट आपका सेकंड नहीं तो लास्ट थर्ड क्वेश्चन है आपका। सीरीज कंप्लीट हो जाएगी, इसीलिए थोड़ी सी लॉन्ग वीडियो चली गई है, बाकी ये अब आपका कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पे ये सीरीज। चलिए देख लेते हैं संप्रेषण की समस्या। आज पर्याप्त सुविधाहीन विद्यालयों में ऐसे समस्याएं होना स्वाभाविक है। कक्षा में छात्रों की संख्या अधिक होने से छात्र अध्यापक की बातों को ठीक से सुन नहीं पाते हैं। कई बार अध्यापक द्विअर्थी भाषा का प्रयोग कर समस्या उत्पन्न कर देते हैं तो अर्थ का अनर्थ हो जाता है। समाधान अध्यापक का स्वर सही होना चाहिए। द्विअर्थी शब्दावली का प्रयोग अध्यापक को नहीं करना चाहिए। आरोह अवरोह को स्पष्ट कीजिए। पठन की प्रक्रिया में जब तक उचित आरोह अवरोह का समावेश नहीं होता है तब तक उन्हें सार्थकता उत्पन्न नहीं होती और न ही पाठ्य वस्तु का भाव ग्रहण हो पाता है। पाठ्य वस्तु के भाव के अनुसार उचित आरोह अवरोह का अभाव उनके भाव ग्रहण करने के भ्रम से उत्पन्न कर देता है। इसलिए पठन का मूल तत्व आरोह अवरोह है। अनेक अवसरों पर छात्रों द्वारा उचित आरोह अवरोह का ध्यान न रखते हुए पठन किया जाता है। उचित आरोह अवरोह की कठिनाइयां शीघ्रता से पठन, भाव का समझकर न पढ़ना, धारा प्रवाह का अभाव, मूल भाव के विपरीत पठन, अधिक धीमी आवाज में पठन, अधिक तेज आवाज में पठन। आरोह अवरोह उदाहरण सहित समझाइए। इस क्रम में सबसे पहले सबसे छोटी संख्या को लिखा जाता है, फिर छोटे से बड़ी संख्या को जमाया जाता है, अंत में बड़ी से बड़ी संख्या लिख दी जाती है। संख्याओं के बढ़ते क्रम को आरोही क्रम कहते हैं। उदाहरण के लिए सोलह, नौ, तेरह, आठ, ग्यारह, दस, बारह, चौदह का आरोही क्रम क्या होगा? तो छोटी संख्या जो सबसे पहले है यानी कि आपकी आठ हो जाती है, फिर उसके बाद यहाँ पे उससे थोड़ी सी बड़ी तो नौ हो जाती है, उससे थोड़ी सी बड़ी आपकी दस हो जाती है, फिर उससे दस से बड़ा कौन है तो ग्यारह हो जाता है, और ग्यारह से बड़ा तो बारह, और बारह से बड़ा चौदह, और चौदह से बड़ा सोलह। तो इस तरह से हो जाता है, यानी आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और सोलह, इस तरह से। और निम्नलिखित संख्या को आरो, आरोही क्रम में लिखिए। आरोही क्रम में यानी कि आपका हो जाता है आरोही क्रम वही क्रम की सीढ़ियों पे चढ़ना, यानी यहाँ पे सबसे छोटी संख्या क्या है तो भाई यहाँ पे आपका हो जाता है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, ये पैंसठ हजार तीन सौ बयालीस हो जाते हैं। ये आपका इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, अठहत्तर हजार चार सौ तैंतालीस हो जाते हैं। ये आपका इकाई, दहाई, सैकड़ा यानी सात सौ हो जाते हैं और ये इकाई दहाई यानी बीस ही है और ये आपका तीसरी संख्या हो जाती है इकाई दहाई सैकड़ा यानी आठ सौ बयालीस। तो इसमें जो सबसे छोटी संख्या है वो आपको ऐसे ही दिख रही है, बीस है, है ना। तो बीस आप सबसे पहले लिख लेंगे, यहाँ पे लिखी हुई है। फिर उसके बाद इससे बड़ी तो सात सौ उन्नीस हो जाती है, क्योंकि इससे बड़ी यही तो दिख रही है ना, क्योंकि यहाँ से आप देख ले। फिर आठ सौ बयालीस, फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे कौन सी हो जाती है, तो ये आपका यहाँ पे ये भी एक दो तीन चार पाँच और ये भी एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंकों की संख्या ये भी है और पाँच अंकों की संख्या ये भी है। लेकिन यहाँ पे आपका पैंसठ हज़ार है, यहाँ पे अठहत्तर, तो पैंसठ हज़ार छोटा होता है, अठहत्तर हज़ार बड़ा होता है, तो पहले लिख दें, उसके बाद अठहत्तर हज़ार चार सौ तैंतालीस ऐसे लिख दें। फिर आपका क्वेश्चन है संख्या, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। संख्या यहाँ पे देख लेते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार यानी पचास हज़ार तीन सौ इकतालीस एवं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, ये आपका चार हज़ार तीन सौ इक्कीस की तुलना कीजिए तथा चिन्हों greater than non greater than का प्रयोग कीजिए। अब इसका प्रयोग क्या होता है कि जिधर की संख्या बड़ी होती है उसका मुंह उधर खोल देते हैं, उधर का खुला हुआ रखते हैं। जैसे मान लीजिए इधर की संख्या बड़ी है तो इधर का मुंह खोल दिया, अगर इधर की संख्या बड़ी है तो इधर का मुंह खोल दिया। यही चीज़ मतलब ये सिंपल भाषा बता रहे हैं, है ना। और आपका ये इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार इस तरह से बताने का हमारा मतलब ये है कि वैसे तो आप सभी को ऐसा नहीं है कि मैथ आती नहीं होगी, लेकिन चीज़ों को बारीकी समझिए और अगर कुछ ऐसी गणना करने में कोई कठिनाई हो रही है तो आप इस तरह से आप लोग काउंट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए पचास हज़ार तीन सौ इकतालीस और चार हज़ार तीन सौ इक्कीस, तो इसमें कौन बड़ा है, तो इसमें जो है आपका पचास हज़ार तीन सौ इकतालीस, वही चीज़ की इधर का मुंह खोल दिया आपको और ये आपकी छोटी हो जाती है। फिर क्या कह रहे हैं, तुलना कीजिए तथा चिन्हों का प्रयोग कीजिए। तुलना अभी बता रहे हैं, और तुलना का मतलब क्या होता है, तुलना का मतलब होता है कि कौन बड़ी है और कौन छोटी है। तो बराबर इसमें आपका हो जाता है कि पाँच ज़ीरो तीन चार एक। अब इसमें से आपका एक दो तीन और ये आपका चार, इतना ही तो है। अब क्या कर रहे हैं, ये छियालीस हज़ार बीस जो आंसर आया है, तो एक में से एक गया कुछ नहीं, चार में से दो गए तो दो बचा, तीन में से तीन गया तो कुछ नहीं यानी ज़ीरो बचा, और यहाँ पे ज़ीरो है तो यहाँ पे एक ले लिया तो दस, दस में से चार गए तो छः बचा, और यहाँ पे पाँच था इसने एक दे दिया तो आपका कितना बचा, तो चार बचा, है ना। तो छियालीस हज़ार और आपका बीस हो जाता है, यानी छियालीस जीरो बीस ये आपका हो जाता है, यानी तुलना यही तो हो गई, आपने इसको घटा के बता दिया। अब यहाँ पे है चार हज़ार तीन सौ इक्कीस और आपका हो जाता है कौन, तो यही आपका कौन सा बड़ा है, तो छियालीस हज़ार इससे तो ये बड़ा है ना। अब इससे आपको ये इसकी तुलना करनी है तो इसी तरह से आप इसको कर लीजिए तो आपका ये आंसर निकल कर आ जाएगा, ठीक है ना।
फिर एक घटाना में उधार क्यों लिया जाता है, उधार ना लेने पर क्या समस्या आएगी। और यहाँ पे है घटाने में यदि नीचे की संख्या बड़ी है तो घटाना संभव नहीं होगा, अतः उधार लेकर ऊपर की संख्या बड़ी करनी होती है। मान लीजिए आपको छः हज़ार आठ सौ ये आपका इतना आपको करना है, जैसे यहाँ पे इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार छः हज़ार आठ सौ अट्ठासी हैं और यहाँ पे आपको नौ घटाने हैं और इसमें से आपको मान लीजिए सात और कोई भी संख्या ले लीजिए, इतना ही हम लोग रख लेते हैं समझने के लिए, ठीक है। यहाँ पे माइनस का है ये। अब आठ में से नौ तो जा नहीं सकता। अब आप क्या करेंगे, अगर ऐसे ही घटा देंगे तो कैसे, तो यहाँ से आप इसमें लेंगे एक दहाई, तो जब एक लेंगे तो ये इस ऐसा रूप बन गया ना अट्ठारह, तो अट्ठारह में से नौ तो जा सकता है लेकिन आठ में से नौ कैसे जाएगा। तो यहाँ पे जब अट्ठारह में से नौ गए तो नौ बचे। अब यहाँ पे कितना बचा, क्योंकि इसने एक इसको दे दिया, अब जब आठ में से एक दे दिया तो सात ही तो बचे, तो जब सात बचे तो यहाँ पे हम सात ही तो लिखेंगे, और सात में से सात गया तो कितना बचा, ज़ीरो बचा। तो इस तरह से ये आपका ज़ीरो हो गया, बाकी आपका ये आपका हो गया। ज़रूरी नहीं कि सारा फिल करें, क्योंकि भाई आपके पास इतने रुपए थे और आपसे कोई इतने मांग रहा है, आपने इतने माइनस किए तो आप इतने ही तो माइनस करेंगे, है ना। तो इस तरह से आपका हो जाता है। आई होप आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। अगर सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, और अगर कोई भी डाउट है, कहीं पे कोई कंफ्यूजन है, कोई चीज़ क्लियर नहीं हो पाई तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। भाई चीज़ों को तभी हम समझ पाएंगे जब आप लोग कमेंट करेंगे, है ना। तो आप लोग कमेंट ज़रूर करें, और अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। Thank you.